Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends देखिए, इस सेशन में हम लोग Bihar Police current affairs 2024 को डिस्कस करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, Bihar Police Constable इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट का जो एग्जाम 7 अगस्त, 11 अगस्त, 18 अगस्त, 21 अगस्त, 25 अगस्त और 28 अगस्त 2024 को लिया जाएगा। उसके लिए देखिए हम लोग Current Affairs के Last One Year यानी कि पिछले एक साल के 400 महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्नों को फ्रेंड्स इस सेशन में डिस्कस करेंगे। Bihar Police Constable इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट एग्जाम 2024 के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट यह सेशन है, इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा और निश्चित रूप से प्रश्न जो है यहीं से आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसीलिए इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा। और जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और बगल में जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको भी ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी Bihar Police 2024 से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज का स्टार्ट करते हैं। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिए और जब सेशन पूरा देख लीजिएगा तो इसे कम से कम एक ग्रुप में अवश्य ही फ्रेंड्स इसको शेयर कर दीजिएगा। चलिए एक बार सभी लोग प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स। पहला प्रश्न पढ़ेंगे। देखिए पहला प्रश्न है कि हाल ही में नाटो का महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? नाटो का महासचिव जो है हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए फ्रेंड्स, नाटो का फुल फॉर्म क्या होता है पहले इसको जान लीजिएगा। तो देखिए नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1949 में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर जो है यह ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। ठीक है ना, बेल्जियम के ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है। और इसमें टोटल जो है सदस्य 32 हैं। और प्रश्न बन सकता है कि इसका 32वां सदस्य देश कौन सा बना है, तो याद रखेंगे 32वां सदस्य देश जो ये स्वीडन बना है। अगर आपसे 31वां पूछेगा तो ये भी आप याद रखेंगे, 31वां इसका सदस्य देश जो है ये फिनलैंड है। कौन सा देश है? फिनलैंड है। ठीक है ना, तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखेंगे। और हाल ही में जो नाटो के महासचिव यानी कि सेक्रेटरी जनरल जो बने हैं फ्रेंड्स, ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं आपके मार्क रूटे। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा। और ये नीदरलैंड के हैं। ठीक है ना, और ये अपना कार्यभार जो है 1 अक्टूबर 2024 से संभालेंगे। तो ये सारे पॉइंट्स फ्रेंड्स आप ध्यान रखिएगा नाटो के बारे में। ठीक है ना, चलिए उसके बाद देखिएगा दूसरा प्रश्न है कि पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स यह सम्मानित किया गया है अरुंधति रॉय को। ठीक है ना, किसको सम्मानित किया गया है? अरुंधति रॉय को सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखेंगे।
चलिए, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का सौवां सदस्य देश कौन बना है? देखिए फ्रेंड्स, आईएसए की बात करते हैं तो देखिए इसकी स्थापना जो है 30 नवंबर यानी कि इसका फॉर्मेशन जो हुआ था ये 30 नवंबर 2015 को हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जो है यह भारत के गुरुग्राम में है, गुड़गांव में है, ठीक है। और इसका जो आपका यहाँ पर पूछा गया सौवां सदस्य देश कौन सा बना है, तो फ्रेंड्स ये पराग्वे बना है, ठीक है ना। अगर आपसे इसका निन्यानवेवां सदस्य देश पूछता तो वो कौन बना था, तो ये स्पेन बना था, ठीक है ना। इसे भी आप ध्यान रख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में अभ्यास होपेक्स, देखिए ये अभ्यास है होपेक्स का आयोजन भारत और किस देश के वायुसेना के बीच हुआ है। होपेक्स जो है ये वायुसेना अभ्यास है और इसका आयोजन भारत और किस देश के वायुसेना के बीच किया गया है, तो इसका अभ्यास जो है आईएएफ यानी कि भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स और ईएएफ, ईएएफ यानी मिस्र की, मिस्र को इजिप्ट कहा जाता है अंग्रेजी में, तो मिस्र के वायुसेना के बीच में हुआ इसका आयोजन, ठीक है, क्लियर। और राइट आंसर यहाँ पर देखिए मिस्र हो जाएगा, option number C correct answer हो जाएगा। मिस्र में इसका आयोजन हुआ था। देखिए हाल ही में दलाई लामा से मिलने भारत आए अमेरिकी प्रतिनिधि मंडल की अध्यक्षता किसने की? हाल ही में दलाई लामा से मिलने आए भारत आए, ठीक है ना, भारतीय, भारत आए अमेरिकी प्रतिबंध, प्रतिनिधि मंडल की अध्यक्षता किसने किया है? बताइए फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ये नैन्सी पेलोसी, ठीक है ना, नैन्सी पेलोसी थी, क्लियर। हाल ही में दलाई लामा से मिलने आए अमेरिकी प्रतिनिधिमंडल की अध्यक्षता नैन्सी पेलोसी ने किया था। चलिए उसके बाद देखिएगा कि लगातार दूसरी बार अठारहवीं लोकसभा का अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? लगातार दूसरी बार चुने गए हैं और इस बार जो है अठारहवीं लोकसभा, ये क्रम भी आप याद रखेंगे, श्री ओम बिरला जी चुने गए हैं, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा। और पहला लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो जी बी मावलंकर थे लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष, ये भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए, किस शहर को भारत का पहला साहित्य शहर घोषित किया गया है? किस शहर को भारत का पहला साहित्य शहर घोषित किया गया है? तो फ्रेंड्स यह केरल के कोझिकोड को घोषित किया गया है और कोझिकोड को पहले कालीकट के नाम से जाना जाता था, यह भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लास्टिक कचड़े से बनी सड़क बनाने वाला देश का दूसरा सैन्य स्टेशन कौन सा है? प्लास्टिक कचड़े से बनी सड़क बनाने वाला देश का दूसरा सैन्य स्टेशन जो है यह कौन सा है? तो फ्रेंड्स यह सैन्य स्टेशन जो है ये जयपुर सैन्य स्टेशन है, प्लास्टिक कचड़े से बनी सड़क बनाने वाला देश का सेकंड सैन्य स्टेशन। उसके बाद देखिएगा कि जॉर्डन के अम्मान में आयोजित अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारतीय पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते हैं?
बताइए। जॉर्डन के अम्मान में आयोजित किया गया था अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024। एक तो प्रश्न ऐसे बन सकता है। और देखिए इसमें भारतीय पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते हैं, तो टोटल इन्होंने 11 मेडल जीते हैं। और देखिए इन 11 मेडल में हम बात करते हैं तो 4 गोल्ड मेडल है, ठीक है ना, 2 सिल्वर मेडल है और 5 जो है ब्रॉन्ज मेडल है। इन सबको देखिए ऐड करेंगे तो 4, 2, 6 और 5 टोटल 11 मेडल हो जाएगा। अच्छा, ये बात हुई अंडर 17 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप की। अगर आपसे पूछा जाए सिर्फ एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप कहाँ पर आयोजित किया गया था, तो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किर्गिस्तान के बिश्केक में किया गया था। किर्गिस्तान के बिश्केक में किया गया था। और इसमें जो है भारत ने टोटल 9 मेडल जीते थे, जिसमें से 4 जो था रजत था और 5 जो था कांस्य पदक था। 4 रजत था, इसमें गोल्ड नहीं था, 4 रजत और 5 कांस्य पदक, यानी कि टोटल 9 मेडल जीता था। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 18वीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसने शपथ लिया है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। प्रोटेम स्पीकर पूछा गया, स्पीकर तो श्री ओम ओम बिरला जी को चुना गया है, लेकिन प्रोटेम स्पीकर पूछा गया है, तो यहाँ पर देखिएगा भर्तृहरि महताब को, ठीक है ना, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय खगोल संघ ने किस ग्रह पर खोजे गए दो नए गड्ढे यानी कि क्रेटर का नाम उत्तर प्रदेश और बिहार के दो छोटे शहरों के नाम पर मुरसन क्रेटर और हिलसा क्रेटर रखने की मंजूरी दी है। बताइए, देखिए मुरसन क्रेटर और हिलसा क्रेटर रखने की मंजूरी दी है। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये आपका है मंगल ग्रह, ठीक है ना, मंगल ग्रह याद रखिएगा, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको जो है साइंस और टेक्नोलॉजी से और पर्यावरण से, डिफेंस से एक अलग सेशन में मैं आपको करा दूंगा क्वेश्चन, वहाँ से प्रश्न बनता है, अगले ही सेशन में मैं आपको करा दूंगा, ठीक है ना। चलिए अब प्रश्न बन रहा है कि ब्रिक्स गेम 2024 का जो है 24 में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे। अच्छा, ब्रिक्स गेम का आयोजन पूछ सकता है कहाँ पर हुआ था, तो इसका आयोजन जो हुआ था ये कजान रसिया में किया गया था। कजान रसिया में इसका आयोजन किया गया था, ठीक है ना, कजान रसिया में इसका आयोजन किया गया था। और इसमें जो है भारत ने टोटल कितने मेडल जीते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है, तो भारत ने टोटल 29 मेडल जीते हैं। और देखिए इन 29 मेडल में 3 गोल्ड मेडल है, उसके बाद 6 सिल्वर मेडल है और 20 ब्रॉन्ज मेडल है। टोटल कितना हो गया, 29 हो गया, ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रश्न इसी तरह बनेगा कि कितने गोल्ड जीते हैं, तो इस तरह से मैं आपको बताते चल रहा हूँ, जहाँ भी आवश्यकता होगी एक्सप्लेनेशन की वहाँ मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। देखिए हालिया जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश विश्व की सर्वाधिक प्रति व्यक्ति जीडीपी वाला देश बन गया है।
हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश विश्व की सर्वाधिक प्रति व्यक्ति जीडीपी वाला देश बन गया है? बताएंगे इसका राइट आंसर फ्रेंड्स। तो ये आपका लग्जमबर्ग है, ठीक है ना, लग्जमबर्ग याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए राज्यसभा में सदन का नेता किससे नियुक्त किया गया है? राज्यसभा में सदन का नेता जो है ये किसको नियुक्त किया गया है राज्यसभा में? तो राज्यसभा में जगत प्रसाद नड्डा हैं, ठीक है ना, जेपी नड्डा हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि स्लोवेनिया के लिपिका में आयोजित थ्री स्टार ग्रैंड प्रिक्स घुड़सवारी प्रतियोगिता जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? जहां भी पहला पहली शब्द लग जाता है प्रश्न अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए इसका नाम भी याद रखना है, स्लोवेनिया के लिपिका में, ठीक है ना, यहाँ पर आयोजित किया गया था थ्री स्टार ग्रैंड प्रिक्स घुड़सवारी, और उसमें जो है पहली भारतीय कौन बनी है इसको जीतने वाली, ये नाम आपको याद रखना है। तो ये नाम है श्रुति वोरा ने जीता है, ठीक है ना। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हालिया में किस राज्य के कोसिया कुटोली, देखिए कोसिया कुटोली का नाम बदल करके श्री कैंची धाम कर दिया गया है। तो श्री कैंची धाम किया गया है, बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये उत्तराखंड का, ठीक है। चलिए समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने वाला पहला दक्षिण पूर्वी एशियाई देश कौन बना है? पहला दक्षिण पूर्वी एशियाई देश, साउथ ईस्ट जो पहला एशियन कंट्री है, ये कौन बना है? तो फ्रेंड्स ये बन गया है थाईलैंड, ठीक है ना, थाईलैंड है, याद रखेंगे। चलिए हाल ही में किसने निवेश रिपोर्ट 2024 जारी किया है? निवेश रिपोर्ट 2024 किसने जारी किया है? देखिए फ्रेंड्स निवेश रिपोर्ट को जारी किसने किया है? तो इसको जारी किया है U N C T A D, इसको हम लोग अंकटाड बोलते हैं, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं United Nation Conference on Trade and Development, Hindi में इसको बोलते हैं संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में साहित्य अकादमी ने कितने लेखकों को वर्ष 2024 के लिए युवा पुरस्कार और बाल पुरस्कार, युवा पुरस्कार और बाल पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो युवा पुरस्कार और बाल पुरस्कार, ध्यान से आंसर दीजिएगा इसका। तो देखिए युवा पुरस्कार 23 और बाल पुरस्कार 24, तो क्रमशः 23 और 24 याद रखेंगे आप, ठीक है ना। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में पूर्ण कार्यशील साक्षरता प्राप्त करने वाली प्रशासनिक इकाई किसे घोषित किया गया है? हाल ही में पूर्ण कार्यशील साक्षरता प्राप्त करने वाली प्रशासनिक इकाई किसे घोषित किया गया है? तो फ्रेंड्स यह घोषित किया गया है लद्दाख को, ठीक है ना, लद्दाख को किया गया है। देखिए हाल ही में खबरों में रही नेट्रॉन झील किस देश में स्थित है? हाल ही में खबरों में रही ये जो नेट्रॉन झील है ये किस देश में है? तो देखिए नेट्रॉन झील जो है फ्रेंड्स ये कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स ये तंजानिया में है नेट्रॉन झील। चलिए उसके बाद देखिएगा कि अठारहवीं लोकसभा का जो पहला सत्र था, पहला सत्र लोकसभा का, ये किस तिथि को शुरू हुआ था?
अठारहवीं लोकसभा का पहला सत्र किस तिथि को शुरू हुआ था? तो फ्रेंड्स यह शुरू हुआ था आपका 24 जून 2024 को। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत ने हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए ई मेडिकल वीजा सुविधा शुरू करने की घोषणा की है? बताइए फ्रेंड्स, राइट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर बताइए फ्रेंड्स क्या होगा 23 का, बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? तो फ्रेंड्स ये आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका बांग्लादेश, ठीक है ना। बांग्लादेश के नागरिकों के लिए जो है हाल ही में भारत ने ई मेडिकल वीजा सुविधा शुरू करने की घोषणा की है। देखिए विश्व शिल्प परिषद ने हाल ही में किस भारतीय शहर को आधिकारिक तौर पर विश्व शिल्प शहर के रूप में मान्यता दी है? वीवीआई क्वेश्चन है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। विश्व शिल्प परिषद ने हाल ही में किस भारतीय शहर को आधिकारिक तौर पर विश्व शिल्प शहर के रूप में मान्यता दिया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ये श्रीनगर को, ठीक है ना, श्रीनगर को। चलिए उसके बाद देखिए हाल ही में जारी वर्ष 2024 के पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत को 180 देशों की सूची में कौन सा स्थान मिला है? तो देखिए फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के बारे में तो यह जारी करता है कौन? विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। विश्व आर्थिक मंच, ठीक है ना, विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है इसको जारी करता है डब्ल्यू ई एफ। और 180 देशों की सूची में इसमें भारत का स्थान आपसे पूछा जा रहा है, बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका। तो देखिए इसमें भारत का स्थान जो है फ्रेंड्स वो कौन सा है? तो भारत का स्थान इसमें है एक सौ छिहत्तरवां। और इसमें प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो प्रथम स्थान पर एस्टोनिया है। प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो प्रथम स्थान पर एस्टोनिया है, ठीक है ना। चलिए देखिए नाइजीरिया के लागोस में आयोजित विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर एकल खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? अब देखिए फिर से यहाँ पर पहला पहली शब्द लग गया है, इसलिए क्वेश्चन अपने आप में फिर से इंपॉर्टेंट हो गया। बताइए फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा इसका? तो फ्रेंड्स देखिए नाइजीरिया के लागोस में आयोजित विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर एकल खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला जो बनी है ये कौन बनी है? तो फ्रेंड्स ये सिरिजा अकुला बनी है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, चूंकि ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं विश्व टेबल टेनिस कंटेंडर एकल खिताब जीतने वाली, इसलिए इंपॉर्टेंट है। श्रीजा अकुला राइट आंसर होगा। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ग्लोबल पीस इंडेक्स में बताइए। ग्लोबल पीस इंडेक्स जारी करता है institute for economic and peace, ठीक है ना। प्रथम स्थान पर इसमें आइसलैंड है और भारत का स्थान इसमें जो है एक सौ सोलहवां है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस टीम की महिला क्रिकेटर चमारी अतापतु को मई 2024 के लिए आईसीसी प्लेयर ऑफ मंथ का सम्मान मिला है? बहुत ही आसान नाम है, मर्वन अटापट्टू। आपने अगर क्रिकेट पहले से देखा होगा तो आपको याद होगा। निश्चित रूप से आप सही उत्तर की तरफ जाएंगे, श्रीलंका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए देखिएगा, लाल सिर वाले गिद्धों के लिए दुनिया का पहला संरक्षण केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? लाल सिर वाले, ठीक है, लाल सिर वाले गिद्ध हैं ये, और दुनिया का पहला ये संरक्षण केंद्र है जो कि कहाँ पर स्थापित किया जाएगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स यह उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में, महाराजगंज में किया जाएगा। ठीक है ना, उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में। और ये जो संरक्षण केंद्र है इसका नाम है जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। इसका नाम क्या रखा गया है? जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र। ठीक है, चलिए ब्रिक्स गेम 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो अभी मैंने आपको बताया था कि ब्रिक्स गेम में जो है भारत ने कितने मेडल जीते थे, इसके बारे में भी मैंने आपको बताया है। और इसका आयोजन किया गया था रूस के कजान में। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल। और भारत ने इसमें टोटल 29 मेडल जीते थे, 3 स्वर्ण था, 6 सिल्वर था और 20 ब्रॉन्ज था। चलिए उसके बाद देखिएगा, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2024, ठीक है ना, ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक 2024 विश्व आर्थिक मंच इसको जारी करता है। और देखिए भारत का स्थान जो है इसमें एक सौ उनतीसवां है। भारत का स्थान इसमें कितना है? एक सौ उनतीसवां है। पहले स्थान पर आइसलैंड है। तो ये सब पॉइंट आप फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए देखिएगा कि किस पुरुष क्रिकेटर को मई 2024 के लिए आईसीसी प्लेयर ऑफ मंथ का सम्मान मिला है। तो ये कौन है फ्रेंड्स बताइए, राइट आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गुडाकेश मोती, ये वेस्ट इंडीज के हैं। ठीक है, चलो उसके बाद देखिएगा कि चंद्रबाबू नायडू जो हैं ये कौन सी बार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि आंध्र प्रदेश का अब नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं, चंद्रबाबू नायडू बन गए हैं। ठीक है, और ये कौन सी बार बने हैं यह आपसे पूछा जा रहा है, तो ये बने हैं आपके चौथी बार। देखिए अगला प्रश्न है कि किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब जीता है। अच्छा, अब आपको पुरुष एकल भी बन सकता है प्रश्न। तो देखिए महिला एकल का खिताब जो है, पहले इसके बारे में जान लेते हैं। फ्रेंच ओपन 2024 महिला एकल का खिताब जो है ये किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये जीता है ईगा स्विटेक ने। ईगा स्विटेक कहाँ की हैं? तो ये पोलैंड की हैं। ठीक है, ये पोलैंड की हैं ईगा स्विटेक। और वहीं अगर पुरुष एकल का खिताब पूछता तो पुरुष एकल का खिताब फ्रेंच ओपन में जीता है कार्लोस अल्कराज ने। ठीक है ना, कार्लोस अल्कराज स्पेन के हैं। आगे आपको हो सकता है प्रश्न मिल जाए।
देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 के तहत कार्यक्रम में भाग लिया था इन्होंने? बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स इन्होंने लिया था श्रीनगर में, ठीक है ना, किस शहर में? तो श्रीनगर में। चलिए उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र की किस संस्था ने ब्रिटिश अभिनेता थियो जेम्स को ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? ग्लोबल गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं, ये किस संस्था के? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो ये बने हैं U N H C R के, ठीक है ना, U N H C R के, ठीक है, याद रखिएगा कौन? तो थियो जेम्स। चलिए उसके बाद देखिएगा किस देश ने हाल ही में ईरान के Iran Islamic Revolutionary Guards Corps, यहाँ पर देखिए आई जी I R G C यानी कि Iran Islamic Revolutionary Guards Corps को आतंकवादी संगठन घोषित किया है। बताइए किस देश ने किया है? तो फ्रेंड्स ये देश है कनाडा। कौन सा देश है? ये कनाडा है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीता। अब देखिए पूछ लिया गया पुरुष एकल, महिला एकल पूछा गया था, ईगा स्विटेक ने जीता था, और पुरुष एकल का जीता है कार्लोस अल्कराज ने, ये स्पेन के हैं जैसे मैंने आपको बताया भी है। चलिए देखिए फिल्मों में उनके योगदान के लिए Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? ठीक है, याद रखिएगा Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित होने वाले ये पहले भारतीय हैं, इनका नाम आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये है विनोद गनात्रा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? भारतीय नौसेना की, भारतीय नौसेना की बताइए। तो ये बनी है Anamika B Rajeev, option number यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, अनामिका बी राजीव। देखिएगा क्लॉडिया सेनबम किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो नाम याद रखना बस इनका, क्लॉडिया सेनबम, क्योंकि ये उस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है इसीलिए इंपॉर्टेंट है। और यह देश जो है यह मैक्सिको है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि यूरोपीय फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 सत्रहवां यूरो कप है, कहाँ शुरू हुआ? बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? यूरो कप का आयोजन जो है ये हो रहा है कहाँ पर? जर्मनी में, ठीक है, जर्मनी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जर्मनी करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिएगा फिनलैंड में, फिनलैंड के तुर्क में पावो नूर्मी गेम्स 2024 एथलेटिक्स मीट में पुरुषों के जैवलिन इवेंट में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो फ्रेंड्स ये जीता है किसने? नीरज चोपड़ा ने जीता है, ठीक है। चलिए देखिए हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार विश्व में नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन के मामले में भारत किस स्थान पर है? नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन के मामले में भारत किस स्थान पर है? बताइएगा राइट आंसर फ्रेंड्स क्या होगा इसका?
हाल ही में जो रिपोर्ट आई है इसके अनुसार विश्व में नाइट्रस ऑक्साइड के उत्सर्जन में भारत का स्थान क्या है? तो देखिए इसमें भारत का स्थान जो है फ्रेंड्स वो कौन सा है? तो भारत का स्थान दूसरा है, ठीक है ना, भारत का स्थान दूसरा है। चलिए देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 19 जून 2024 को बिहार के नौ नालंदा में नालंदा विश्वविद्यालय परिसर का उद्घाटन किया है, जिसमें 17 देशों के राजदूत शामिल हुए थे। ये सारा आंकड़ा प्रश्न बन सकता है, ठीक है ना। 17 देशों के राजदूत ने शामिल भाग लिया, इसमें हिस्सा लिया, शामिल हुए थे। इसमें संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस वर्ष जो है इसको विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये 2016 में, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा आप। चलिए उसके बाद देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वधावन बंदरगाह को मंजूरी दिया है। यह किस राज्य में बनाया जाएगा वधावन? ये पहले भी चर्चा में रहा था, आपको याद भी होगा अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो महाराष्ट्र में वधावन है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में दूसरे सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं, बताइए। तो फ्रेंड्स ये बन गए हैं आपके संदीप लामिछाने हैं ये। चलिए उसके बाद देखिएगा नेपाल के हैं शायद। टी ट्वेंटी विश्व कप में एक मैच में चारों ओवर मेडन फेंकने वाले हैं, चारों ओवर ही फेंकने का जो है लिमिट होता है एक बॉलर को, और चारों इन्होंने मेडन फेंक दिया था। टी ट्वेंटी विश्व कप में यह कारनामा किया है। यह कौन खिलाड़ी हैं, गेंदबाज का नाम आपसे पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स यह है आपके लॉकी फर्गूसन न्यूजीलैंड के हैं, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि पहले बहुराष्ट्रीय हवाई अभ्यास तरंग शक्ति की मेजबानी कौन सा देश करेगा? क्योंकि पहला ये बहुराष्ट्रीय है अभ्यास, हवाई अभ्यास है, तरंग शक्ति नाम याद रखिएगा, और इसका मेजबानी जो करेगा यह कोई और नहीं अपना प्यारा भारत करेगा। Option number A right answer हो जाएगा। देखिएगा पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो शायद अभी मैंने बताया है 176 है भारत का रैंक इसमें पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में, और पहले स्थान पर इसमें एस्टोनिया है, और इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। चलिए दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे पुल चिनाब ब्रिज पर भारतीय रेलवे ने पहला ट्रायल रन पूरा किया है। यह किस नदी पर है? ठीक है, चिनाब ब्रिज जो है यह पूछा गया है, भारत का सबसे ऊंचा रेलवे पुल है, दुनिया का ही है। और बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स राइट आंसर जो होगा इसका ये चिनाब पर ही है, ठीक है। देखिए जिमेक्स है, जी I am E x, यह एक मैरीटाइम एक्सरसाइज है, नौसैन्य अभ्यास है। 2024 में इसका जो पूछा गया है कौन सा संस्करण जापान के योकोसुका में आयोजित किया गया है। अभी योकोसुका के जापान में हुआ था, और ये जापान और भारत के बीच का जिमेक्स जो है यह नौसैन्य अभ्यास है, और इसका कौन सा संस्करण है यह आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो फ्रेंड्स यह जो संस्करण है यह संस्करण आपका है इसका आठवां संस्करण है, ठीक है, आठवां संस्करण है। देखिए चर्चा में रहा गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये किस राज्य में है, बताएंगे राइट आंसर।
तो फ्रेंड्स ये मध्य प्रदेश में है गांधी सागर वन्यजीव अभ्यारण्य। चलिए उसके बाद देखिएगा कि उत्तराखंड के अल्मोड़ा में बिनसर वन्यजीव अभ्यारण्य में जंगल की आग को नियंत्रित करने के लिए एम सेवेंटीन हेलीकॉप्टर किसने तैनात किया है? बताइए। बिनसर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? आपको पता चल गया, उत्तराखंड में अल्मोड़ा में है, ठीक है। और जंगल में आग लगी है यहाँ पर और उसको नियंत्रित करने के लिए एम सेवेंटीन जो है, एम सत्रह हेलीकॉप्टर को तैनात किसने किया है? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, इसको तैनात किया है भारतीय वायुसेना ने। जून 2024 में आंध्र प्रदेश की आधिकारिक राजधानी कहाँ होगी? आंध्र प्रदेश की राजधानी बार बार पूछा जा रहा है आजकल एग्जाम में, इसलिए आपको याद रखना है। राजधानी जो होगी ये अमरावती होगी। कहाँ पर होगी? अमरावती होगी, ठीक है। अमरावती आधिकारिक राजधानी होगी इसकी। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत ने आपदा प्रभावित पापुआ न्यू गिनी को, कंट्री है पापुआ न्यू गिनी, ठीक है ना, पूछा गया है कि पापुआ न्यू गिनी को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की मानवीय सहायता भेजी है। पापुआ न्यू गिनी की अगर बात करते हैं तो इसकी राजधानी का नाम याद रखिएगा, इसकी राजधानी का नाम जो है ये पोर्ट मोरेस्बी है। पोर्ट मोरेस्बी इसकी राजधानी है, पोर्ट मोरेस्बी, ठीक है। प्रश्न बनेगा कि पापुआ न्यू गिनी की राजधानी कहाँ है, तो आप बताइएगा पोर्ट मोरेस्बी है। और कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की मानवीय सहायता भारत ने भेजी है, यह प्रश्न बन रहा है आपसे, तो यह एक मिलियन की, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 9 जून 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, अ, मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में कितने देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए थे? बताइए कितने देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए थे? तो ये 7 देश के, ठीक है। देखिए मोदी कैबिनेट 3.0 के नए मंत्रिमंडल में बिहार के कितने केंद्रीय मंत्री और राज्य मंत्री बनाए गए हैं? तो देखिए बिहार से टोटल जो है आपके कितने चेहरे, 8 चेहरों को शामिल किया गया है। और इसमें देखिए भाजपा के 4 हैं, उसके बाद देखिए जेडीयू के 2 हैं, उसके बाद एलजीपी के वो 1 हैं और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के 1 हैं। तो 4 2 6 1 7 1 8। पार्टी का भी नाम मैंने आपको बता दिया है। 4 केंद्रीय मंत्री हैं इसमें और 4 राज्य मंत्री हैं, ठीक है। चलिए देखिए 18वीं लोकसभा चुनाव के लिए चुनाव आयोग का टैगलाइन क्या था? चुनाव आयोग का जो टैगलाइन था, ये टैगलाइन क्या था बताएंगे। तो ये टैगलाइन जो था फ्रेंड्स क्या था, बिल्कुल समय बिना वेस्ट किए हम लोग इसको कवर करेंगे, ठीक है ना। चलिए राइट आंसर बताइए, टैगलाइन क्या था? तो देखिए इसका जो टैगलाइन था फ्रेंड्स वो आपका था चुनाव का पर्व देश का गर्व। चलिए अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने मंगल ग्रह पर स्थित एक क्रेटर का नाम किसके नाम पर रखा है? बताइए। मंगल ग्रह पर स्थित है यह क्रेटर और इसका नाम किसके नाम पर रखा है? तो फ्रेंड्स रखा है प्रोफेसर देवेंद्र लाल के नाम पर, ठीक है। चलो उसके बाद देखिए हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना की घोषणा किया है? मुख्यमंत्री निजुत मोइना योजना, बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा?
तो देखिए फ्रेंड्स, राइट आंसर जो होगा इसका ये आपका हो जाएगा असम की सरकार ने, ठीक है। उसके बाद देखिए जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी सेवन दो हज़ार चौबीस का आयोजन जो है ये किस देश में किया गया है? तो याद रखिएगा इटली में किया गया, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए चर्चा में रहा सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? सुहेलवा, सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स ये आपका है उत्तर प्रदेश में। देखिएगा एफ आई एच हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2025 का आयोजन जो है किस देश में किया जाएगा? बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? एफ आई एच हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2025 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये भारत में किया जाएगा। देखिएगा भारतीय थल सेना का तीसवां प्रमुख जो है किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय थल सेना का तीसवां प्रमुख किसको नियुक्त किया गया है बताएंगे राइट आंसर। तो ये है आपके उपेंद्र द्विवेदी जी को, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर होगा। देखिए कार्लोस अल्कराज किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने फ्रेंच ओपन 2024 पुरुष एकल का खिताब यानी कि टाइटल जीता है? तो कार्लोस अल्कराज के बारे में मैंने आपको बताया था, इन्होंने पुरुष एकल का खिताब जीता है फ्रेंच ओपन का। और ईगा स्विटेक जो है इन्होंने महिला एकल फ्रेंच ओपन 2024 का खिताब जीता है। ईगा स्विटेक पोलैंड की हैं और ये कार्लोस अल्कराज स्पेन के हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में जारी क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 में किस भारतीय संस्थान को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? देखिए ये जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग है 2025 में, इसमें जो पहला स्थान मिला है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहला स्थान जो प्राप्त हुआ है ये लगातार एमआईटी को कई वर्षों से प्राप्त होता आ रहा है। एमआईटी का फुल फॉर्म होता है मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। दूसरे स्थान पर इंपीरियल कॉलेज लंदन है। और देखिए आईआईटी बॉम्बे जो है इसमें भारत में इसको सबसे सर्वश्रेष्ठ स्थान, शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ आईआईटी बॉम्बे को। और देखिए आईआईटी बॉम्बे का अगर रैंक पूछा जाए ओवरऑल दुनिया में तो इसका रैंक एक सौ अठारहवां है, इसे भी आप याद रखेंगे। दूसरे नंबर पर आईआईटी दिल्ली है भारत में, एक सौ पचासवां रैंक है उसका। देखिए कौन सा देश हाल ही में अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला तैंतीसवां, तैंतालीसवां देश, फोर्टी थर्ड कंट्री बना है? राइट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स ये कौन सा देश बना है? तो यह बन गया आर्मेनिया, ठीक है ना, आर्मेनिया बना है। चलिए संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मान्यता दी? अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, ठीक है, बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? तो ये 11 जून को है, ठीक है ना, 11 जून को है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिए फ्रेंच ओपन 2024 में महिला एकल का खिताब जीतने वाली ईगा स्वेटेक किस देश की खिलाड़ी हैं? तो अभी मैंने बताया है ये पोलैंड की खिलाड़ी हैं ईगा स्वेटेक। चलिए उसके बाद देख लीजिए अगला प्रश्न कि यूएन ने हाल ही, यूएन ने हाल ही में बच्चों के खिलाफ अपराध करने वाले अपराधियों की वैश्विक सूची में किस देश को जोड़ा है? यूएन ने, ठीक है ना, यूएन ने।
बताइए, हाल ही में बच्चों के खिलाफ अपराध करने वाले अपराधियों की वैश्विक सूची में किस देश को जोड़ा है? तो ये इजरायल है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मोदी मंत्रिमंडल 2024 में कुल कितनी महिलाओं को शामिल किया गया है? कुल कितने महिलाओं को शामिल किया गया है बताएंगे राइट आंसर फ्रेंड्स। तो ये टोटल सात महिलाएं हैं, वीवीआई क्वेश्चन है, टोटल सात महिलाओं को शामिल किया गया है। और इन महिलाओं में निर्मला सीतारमन, अन्नपूर्णा देवी, उसके बाद देखिए रक्षा खडसे, यहाँ मैं नाम लिख देता हूँ, रक्षा खडसे हैं एक, ठीक है, रक्षा खडसे, ठीक है, तीन नाम मैंने बताया, निर्मला सीतारमन, अन्नपूर्णा देवी, रक्षा खडसे। उसके बाद सावित्री ठाकुर हैं, अनुप्रिया पटेल हैं, उसके बाद नीमूबेन बममानिया है, बमभानिया है, नींबूबेन, ठीक है, यहाँ मैं लिखा नीमूबेन बमभानिया, ठीक है, एक नाम ये हो गया। और एक नाम है शोभा कंदरलाजे, करंदलाजे। तो ये सात नाम है, याद रखिएगा। मोदी मंत्रिमंडल में इस बार कुल कितने पूर्व मुख्यमंत्री शामिल हैं? मोदी मंत्रिमंडल में पूर्व मुख्यमंत्री भी बहुत सारे मुख्यमंत्री को शामिल किया गया है, बताएंगे राइट आंसर। अब यहाँ पर देखिएगा, मोदी मंत्रिमंडल में अगर बात करें कुल कितने पूर्व मुख्यमंत्री शामिल किए गए हैं, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए, एक तो नरेंद्र मोदी जी स्वयं पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं गुजरात के, तो एक तो वो हो जाएंगे, ठीक है। अगर इनको हटा दिया जाएगा, इनको लेकर के साथ हो जाएगा, अगर इनको हटा दिया जाए, क्योंकि मोदी जी के मंत्रिमंडल में मोदी जी भी हैं ना, और आपके छः और उप छः और मुख्यमंत्री हैं, कौन कौन से, तो जरा नाम याद रखिएगा। राजनाथ सिंह जी हैं, उत्तर प्रदेश के थे ये मुख्यमंत्री, शिवराज सिंह चौहान हैं मध्य प्रदेश के, जीतन राम मांझी भी बिहार के मुख्यमंत्री रहे हैं, मनोहर लाल खट्टर हैं हरियाणा के, असम के सर्बानंद सोनोवाल हैं और कर्नाटक के एच डी कुमारस्वामी हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिएगा मोदी मंत्रिमंडल में इस बार कुल कितने पूर्व मुख्यमंत्री शामिल हैं, तो पहले से छः शामिल मतलब शामिल किया गया है और मोदी जी को लेकर के सात हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए, 10 जून 2024 को प्रकाशित हुई आत्मकथा I have the streets a Kutty cricket story का संबंध किस भारतीय क्रिकेटर से है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। निश्चित रूप से कोई साउथ का ही क्रिकेटर होगा। राइट आंसर क्या होगा इसका, तो देखिए करेक्ट आंसर होगा रविचंद्रन अश्विन, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में किस राज्य के दो वेटलैंड को रामसर साइट्स की लिस्ट में शामिल किया गया है, बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ये बिहार का है, नागी नकटी पक्षी अभ्यारण्य जो है इसको शामिल किया गया है, नागी नकटी को, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलिए, कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है, तो फ्रेंड्स ये दिया गया है किसको, कमल किशोर सिंह को दिया गया है, कमल किशोर सेन को दिया गया है, ध्यान रखेंगे। देखिए मोबाइल ऐप सारथी 2.0 हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, सारथी 2.0 को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो इसको लॉन्च किया है सेबी ने, ठीक है ना, सेबी के द्वारा लॉन्च किया है। Securities and exchange board of India, ऐसा ही होता है ना शायद सेबी का फुल फॉर्म।
चलिए देखिए, किस देश ने फिलिस्तीन को आधिकारिक तौर पर मान्यता दी है? बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका। तो फ्रेंड्स यह दिया है स्लोवेनिया ने दिया है फिलिस्तीन को आधिकारिक तौर पर मान्यता। देखिए 7 जून 2024 को किसके द्वारा वर्ष 2025 को क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है? 7 जून को, 7 जून 2024 को किसके द्वारा वर्ष 2025 को क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया? तो ये किया गया है संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा। चलिए उसके बाद देखिए चर्चा में रही स्पर्श जो है, स्पर्श सेवा किस मंत्रालय से संबंधित है? स्पर्श सेवा किस मंत्रालय से संबंधित है? तो ये रक्षा मंत्रालय से संबंधित है। देखिए फ्रेंड्स, लोकसभा चुनाव 2024 में किस सीट पर नोटा पर 2 लाख से अधिक वोट पड़े थे? नोटा पर पड़ा था, ठीक है ना, नोटा पर 2 लाख से अधिक वोट पड़ा था। तो ये कहाँ पर पड़ा था बताइए? तो फ्रेंड्स ये जो है कहाँ पर पड़ा था? राइट आंसर फटाफट कमेंट करिए। तो फ्रेंड्स ये पड़ा था इंदौर मध्य प्रदेश में, ठीक है ना, इंदौर मध्य प्रदेश में। चलो उसके बाद देखिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्का लगाने वाला दुनिया का पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? ऑब्वियसली आपको नाम पता होगा, ये हिटमैन बने हैं, रोहित शर्मा बने हैं, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए हाल ही में नीले रंग की चींटी की नई प्रजाति की खोज किस राज्य में की गई है? नीले रंग की ये चींटी है, इसकी नई प्रजाति की खोज जो है किस राज्य में की गई है? तो फ्रेंड्स ये अरुणाचल प्रदेश में किया गया है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कहाँ के उपराष्ट्रपति सौलेस चिलीमा और उनकी पत्नी सहित 9 अन्य लोगों का निधन 10 जून को एक विमान हादसे में हो गया। तो देखिए फ्रेंड्स ये मलावी के उपराष्ट्रपति हैं सैलोस चिलीमा, जिनकी उनकी पत्नी सहित 9 अन्य लोगों के साथ 10 जून को एक विमान हादसे में निधन हो गया। तो यहाँ पर देखिए Malawi option number A right answer हो जाएगा। और देखिए अगर आपसे मलावी की राजधानी पूछा जाए तो ये भी आप याद रखेंगे, मलावी की राजधानी जो है यहाँ मैं लिख देता हूँ L I L O N G W E, यानी कि इसकी राजधानी मलावी की लिलोंगवे है, ठीक है ना, ये भी आप साथ साथ ध्यान रखिएगा। चलिए देखिए क्लाउडिया शेनबॉम, अभी मैंने बताया था कि ये किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है, क्लाउडिया शेनबॉम, तो ये मैक्सिको की बनी है, मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था मैक्सिको की, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 2 जून को भारत के किस राज्य ने अपना 11वां स्थापना दिवस मनाया था? 2 जून को बताइएगा। तो ये मनाया था तेलंगाना ने, ठीक है ना, तेलंगाना ने मनाया था। उसके बाद देखिएगा कि भारत और कौन सा देश मिलकर के संयुक्त तौर पर पृथ्वी के तापमान की निगरानी के लिए तृष्णा उपग्रह पर काम कर रहा है, ठीक है ना। याद रखिएगा पृथ्वी के तापमान की निगरानी के लिए ये तृष्णा उपग्रह पर काम कर रहे हैं भारत और कौन से देश, तो भारत और फ्रांस कर रहे हैं, ठीक है ना। देखिए किस देश ने आधिकारिक तौर पर अपनी अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च की है? किस देश ने आधिकारिक तौर पर अपनी अंतरिक्ष एजेंसी को लॉन्च किया है? बताइए राइट आंसर क्या होगा। देखिए जब मैं आपको आ, प्रौद्योगिकी साइंस टेक वाला जब कराऊंगा ना, ये सब उसमें आपका कवर हो जाएगा, ठीक है ना। तो राइट आंसर यहाँ पर देखिए ये दक्षिण कोरिया है। कौन सा देश है जिसने आधिकारिक तौर पर अपनी अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च किया है? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये कौन सा देश है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, तो ये दक्षिण कोरिया है। कौन सा देश है? तो ये दक्षिण कोरिया है, इसको आप निश्चित रूप से याद रखेंगे। कौन सा कंट्री है? तो ये दक्षिण कोरिया है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न करेंगे। दक्षिण कोरिया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रश्न यह सब बन सकता है क्योंकि साइंस टेक से प्रश्न जो है, अ, बीपीएससी पूछता भी है, तो इसको आप याद रखिएगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। चलिए दक्षिण कोरिया है और इसका दक्ष-, राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी कासा इसका नाम है शायद, के ए एस ए कासा इसका नाम है, इसे भी आप याद रखिएगा, आगे आपको मतलब मिल जाएगा। देखिए हाल ही में किस देश ने इजरायली पासपोर्ट धारकों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया है? बताइएगा राइट आंसर इसका क्या होगा, बताइए फटाफट करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो आपका, आ, इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मालदीव ने, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई। अच्छा, 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और इसका थीम है 5 जून वाला विश्व पर्यावरण दिवस का our land our future, शायद ऐसा ही कुछ थीम है। और देखिए फ्रेंड्स ये जो है इसकी वर्षगांठ पूछा गया है, बताइए राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये आप इक्यावनवीं वर्षगांठ इसकी मनाई गई है, ठीक है ना। कौन सी म-, वर्षगांठ मनाई गई है? इक्यावनवीं वर्षगांठ इसकी मनाई गई है। कौन सी? तो विश्व पर्यावरण दिवस, ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस याद रखिएगा आप कब मनाया जाता है, तो 5 जून को मनाया जाता है, इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे और थोड़ा सा मैं आपको, अ, इसके बारे में बताना चाहूँगा। तो देखिए फ्रेंड्स अगर हम बात करते हैं तो ये 1973 से ये मनाया जा रहा है, इसको ध्यान रखिएगा 1973 से, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली महिला अस्थायी प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि कौन थी जो रिटायर हो गई हैं संयुक्त राष्ट्र में? तो ये सब आपको याद होगा, इनका नाम आपको निश्चित रूप से याद होगा, ये हैं आपकी रुचिरा कंबोज, ठीक है। चलिए रुचिरा कंबोज हैं, रुचिरा कंबोज संयुक्त राष्ट्र में भारत की पहली अस्थायी प्रतिनिधि, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र में भारत की प्रतिनिधि कौन है 2024 में? चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुचिरा कंबोज हैं, वो रिटायर हो गई हैं हालिया में इन्होंने। चलिए, और 1 अगस्त 2022 से इन्होंने कार्यभार संभाला था। चलिए और अब जो है यहाँ पर अरिंदम बागची हैं, अरिंदम बागची, अरिंदम बागची जो नए प्रतिनिधि बने हैं, बागची याद रखेंगे, ठीक है, अरिंदम बागची। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि हाल ही में जो है यहाँ पर देखिएगा नीति आयोग का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है। हाल ही में नीति आयोग का निदेशक जो है किसको नियुक्त किया गया, बताइए राइट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर बताइए फ्रेंड्स इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर बताइए। तो देखिए राइट आंसर जो होगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा यहाँ पर आशीष कुमार दास, ठीक है। चलिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ की हालिया रिपोर्ट के अनुसार 2024 में वैश्विक बेरोजगारी दर कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो फ्रेंड्स ये आपका चार दशमलव नौ प्रतिशत। उसके बाद देखिएगा चांग ई सिक्स यान है जो हाल ही में चंद्रमा पर किस देश के द्वारा भेजा गया है? चांग ई सिक्स यान चंद्रमा पर भेजा गया है और ये हाल ही में भेजा गया किस देश के द्वारा? तो फ्रेंड्स ये भेजा गया है, राइट आंसर आपका होगा चाइना के द्वारा, ठीक है ना, चाइना के द्वारा यह भेजा गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि डीआरडी ने डीआरडीओ ने हाल ही में रुद्रायन टू मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। किसने किया है रुद्रायन टू मिसाइल का? तो डीआरडीओ ने, ठीक है। यह किस प्रकार की मिसाइल है? यह किस प्रकार की मिसाइल है? तो यह हवा से सतह मार करने वाली मिसाइल है, ठीक है ना, हवा से सतह, इसको याद रखिएगा आप। चलो उसके बाद देखिए बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास रेड फ्लैग 24 का आयोजन किस देश में किया गया? रेड फ्लैग 2000, रेड फ्लैग 24 का आयोजन तो ये कहाँ पर किया गया फ्रेंड्स? ये किया गया आपका यूएसए में। देखिए 30 मई को भारत किस राज, भारत किस राज्य ने अपना, भारत का किस राज्य ने सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है? 30 मई के दिन, 30 मई के दिन। तो ये कौन सा राज्य है? ये गोवा है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि अंटार्कटिक संघ सलाहकार बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? अंटार्कटिक संघ सलाहकार बैठक का आयोजन तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया गया है? ये किया गया है कोची में। चलिए उसके बाद देखिएगा कि मास कम्युनिकेशन इंटर्नशिप प्रोग्राम किस मंत्रालय ने शुरू किया? मास कम्युनिकेशन इंटर्नशिप प्रोग्राम जो है यह किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो ये किया है आपका जल शक्ति मंत्रालय ने। हाल ही में आए चक्रवात रेमल को किस देश के द्वारा नामित किया गया था? रेमल को किस देश के द्वारा नामित किया गया था? तो फ्रेंड्स रेमल को नामित किया था ओमान ने, ठीक है ना, ओमान ने नामित किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सत्रहवां इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है?
ऑब्वियसली आपको भी पता होगा यह टीम जो है कोई और नहीं बल्कि यह टीम कौन सी है, तो के के आर है, कलकत्ता नाइट राइडर है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और गौतम गंभीर थे और अब गौतम गंभीर भारतीय हेड कोच बन गए हैं भारतीय टीम के। देखिए स्पेस में जाने वाले पहले भारतीय मूल के पर्यटक कौन बने हैं? स्पेस में जाने वाले, तो स्पेस में जाने वाले पहले भारतीय मूल के जो पर्यटक बने हैं ये बने हैं गोपी थोटाकुरा। चलिए, किस फुटबॉल क्लब ने इंग्लिश प्रीमियर लीग 2024 का खिताब जीता है? किस फुटबॉल क्लब ने इंग्लिश प्रीमियर लीग 2024 का खिताब जीता है? तो फ्रेंड्स ये जीता आपका मैनचेस्टर सिटी ने। उसके बाद देखिएगा कि ईदा सीसा नोंगरांग किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है? ईद सीसा, ठीक है ना, ईदा सीसा नोंगरांग, तो ये किस राज्य की पहली महिला पुलिस निदेशक बनी है? तो फ्रेंड्स ये मेघालय की बनी है। चलिए हाल ही में देखिए किस प्रख्यात अंग्रेजी लेखक को प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है? अंग्रेजी के लेखक हैं, इनको प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है। बताइए राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये आपके यहाँ रस्किन बॉन्ड, ठीक है ना, रस्किन बॉन्ड है। देखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन की पूर्व मुख्य वैज्ञानिक डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन है, इनको किस विश्वविद्यालय द्वारा मानद उपाधि प्रदान की गई है? ये डब्ल्यू एच ओ की पूर्व मुख्य वैज्ञानिक हैं डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन, और किस विश्वविद्यालय के द्वारा इनको मानक उपाधि प्रदान किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया है मैकगिल विश्वविद्यालय के द्वारा, मैकलिन विश्वविद्यालय के द्वारा। देखिए 7 मई 2024 को सड़क जो है सीमा सड़क संगठन B R O border road organisation का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? 7 मई के दिन मनाया गया, इसे भी आप याद रखिएगा। तो ये मनाया गया आपका पैंसठवां, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि कांस फिल्म फेस्टिवल 2024 में ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म निर्माता कौन बनी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए करेक्ट आंसर जो होगा फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा यहाँ पर पायल कपाड़िया। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2024 में भारत को 180 देशों में से कौन सा स्थान मिला है प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में? बताइए राइट आंसर क्या होगा प्रेस, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में, यानी कि प्रेस फ्रीडम की बात करते हैं तो आपका पत्रकारिता वाला है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। तो देखिए इसमें जो है भारत को स्थान एक सौ उनसठवां मिला है और प्रथम स्थान पर नॉर्वे है, और इसको जारी किया है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा, ठीक है ना। नॉर्वे पहले स्थान पर है, एक सौ उनसठवां भारत का स्थान इसमें है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि 1 मई को भारत के किन दो राज्य हैं ने अपना स्थापना दिवस मनाया। बड़ा इंपॉर्टेंट है, 1 मई के दो राज्य हैं, इन्होंने अपना स्थापना दिवस मनाया है। ये कौन कौन से हैं? तो गुजरात और महाराष्ट्र हैं, याद रखिएगा 1 मई के दिन, ठीक है ना। देखिए एएफसी महिला एशिया कप 2026 की मेजबानी कौन सा देश करेगा?
तो ये करेगा आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में, देखिए हाल ही में माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाली सबसे उम्रदराज भारतीय महिला कौन है? सबसे उम्रदराज भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये है ज्योति आत्रे। देखिए किस भारतीय मूल के प्रोफेसर को खगोल विज्ञान में प्रतिष्ठित 100 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? 100 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो फ्रेंड्स ये है श्रीनिवास आर कुलकर्णी, इन्हीं को जो है 100 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उसके बाद देखिएगा कि संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति ने किस देश के राजदूत को प्रथम श्रेणी स्वतंत्रता पदक प्रदान किया है? तो किया है पराग्वे के, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि किन यूरोपीय देशों ने फिलिस्तीन को देश का दर्जा दिया है, बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो एक नॉर्वे है, आयरलैंड है और स्पेन इसमें से राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भारत ने किस देश से अपने सैन्य कर्मियों को वापस बुला लिया है? किस देश से? तो फ्रेंड्स ये मालदीव से बुला लिया है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिए किस महिला टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन का खिताब जीता है? इटालियन ओपन का खिताब पूछा जा रहा है, तो इटालियन ओपन का खिताब जीता ईगा स्विटेक ने। ये पोलैंड की है और फ्रेंच ओपन भी इन्होंने जीता है। देखिए इब्राहिम रईसी किस देश के राष्ट्रपति थे जिनके हाल ही में हेलीकॉप्टर जो है क्रैश होने के कारण मौत हो गया था? ये हेलीकॉप्टर है, नाम दिया गया है। तो सिर्फ आपको इब्राहिम रईसी आपको पता है ये ईरान के थे, ईरान राइट आंसर हो जाएगा। फेडरेशन कप 2024 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो फेडरेशन कप में जो है नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है बताएंगे। राइट आंसर क्या होगा? बड़ा इंपॉर्टेंट है फेडरेशन कप में। और फेडरेशन कप में इन्होंने जो है 82.27 मीटर फेंका था इन्होंने भाला, और इन्होंने जो है स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, अगला प्रश्न करेंगे अब कि हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया है? यूनिसेफ ने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया है? देखिए हम लोग कवर कर रहे हैं BPSC TRE 3.0 current affairs last one year 2024, ठीक है ना। तो राइट आंसर बताइए फ्रेंड्स। तो ये करीना कपूर हैं। चलिए उसके बाद देखिए फ़ोन पे, फ़ोन पे जो है अपना फ़ोन पे जो हम लोग करते हैं फ़ोन पे, देखिए किस देश में यूपीआई सेवाओं की शुरुआत किया है फ़ोन पे ने? फ़ोन पे ने जो है तो ये किया है आपके श्रीलंका में। देखिएगा छियालीसवीं अंटार्कटिका संधि परामर्शदात्री बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इतना तो आपको पता है चूंकि भारत में किया गया, अभी मैंने आपको बताया है, तो ये आपका किया गया है कोची में, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि वायु भारतीय वायुसेना ने कहाँ पर एयर ड्रॉप स्वदेशी मोबाइल हॉस्पिटल भीष्म क्यूब का परीक्षण किया है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये किया है आपके आगरा में। भारत के पचासवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? भारत के पचासवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं बताएंगे। तो फ्रेंड्स ये कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं आपके पी श्याम निखिल। श्याम निखिल आप याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिए बांग्लादेश ने टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए किसे टीम का कप्तान बनाया है?
तो अब ये कप्तान बना है नजमुल हुसैन शांतो को, ठीक है। चलिए, हाल ही में वर्ष 2024 के पुलित्जर पुरस्कार दिए गए हैं, इस क्षेत्र में दिया जाता है। पुलित्जर पुरस्कार जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पुलित्जर जो दिया जाता है ये दिया जाता है आपके पत्रकारिता के क्षेत्र में, ठीक है। चलिए, एबल पुरस्कार जो है ये गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है। चलिए, एबल पुरस्कार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और ये तो पुलित्जर है, एक प्रित्जकर पुरस्कार है, प्रित्जकर आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है। चलिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस दिन को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में घोषित किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में 25 मई के दिन। देखिए, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी कि टीसीएस ने कहां पर global artificial intelligence centre of excellence बनाने की घोषणा किया है, कहां पर बताइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये क्या है फ्रेंड्स, पेरिस में, ठीक है ना। विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन 2024 का आयोजन जो है कहां पर किया गया? विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन का आयोजन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनिक क्वेश्चन है, तो ये आपका नीदरलैंड के रॉटरडम में किया गया, ठीक है। चलिए, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि आसियान भारत वस्तु व्यापार समझौते की समीक्षा के लिए चौथी संयुक्त समिति की बैठक हाल ही में किस देश में आयोजित की गई? तो ये कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स ये मलेशिया में किया गया। कहाँ पर? मलेशिया में। चलिए, उसके बाद देखिएगा कि सीडीएस जनरल, ठीक है ना, chief of defence staff Anil Chauhan की अध्यक्षता में परिवर्तन चिंतन टू नामक दो दिवसीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? बताइए। परिवर्तन चिंतन दो नामक दो सदस्य दो दिवसीय सम्मेलन जो है ये सीडीएस जनरल अनिल चौहान की अध्यक्षता में कहाँ पर आयोजित किया गया? तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया गया है? ये किया गया नई दिल्ली में। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि मई 2008 मई 2024 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने किस जिले में पिरूल लाओ पैसे पाओ मिशन की शुरुआत की है? पिरूल लाओ पैसे पाओ मिशन की शुरुआत किया गया है कहाँ पर? तो ये उत्तराखंड में। किसने किया है? तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने। कहाँ पर किया है? तो ये किया है इन्होंने रुद्रप्रयाग में। चलो उसके बाद देखिएगा कि 13 मई 2024 को किस देश में अवस्थित माउंट इबू ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? माउंट ईबू, माउंट ईबू किस देश में है? तो आप बता दीजिएगा कि इंडोनेशिया में है माउंट ईबू, ठीक है। चलिए, हाल ही में किस देश ने पाकिस्तान को हरा करके सुल्तान अजलान शाह कप 2024 का खिताब जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुल्तान अजलान शाह कप 2024 हरा करके जीता है। बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये जीता है जापान ने। देखिए विश्व की सबसे ऊंची खगोलीय वेधशाला का उद्घाटन कहाँ पर? अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि हाल ही में देखिए विश्व की सबसे ऊंची खगोलीय वेधशाला का उद्घाटन किया गया है। ये कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स देखिए टोक्यो विश्वविद्यालय ने, टोक्यो विश्वविद्यालय ने, यहाँ मैं लिख देता हूँ, टोक्यो विश्वविद्यालय ने आटाकामा वेधशाला, आटाकामा वेधशाला का उद्घाटन किया है और यह दुनिया की सबसे ऊंची वेधशाला होने का इसने रिकॉर्ड भी बनाया है और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड से इसे सम्मानित भी किया गया है। ये चिली में है, ठीक है ना, कहाँ पर? चिली में। हालांकि ये आपका जो टोक्यो विश्वविद्यालय है उसने किया है, लेकिन ये कहाँ पर है, ये किया गया उद्घाटन कहाँ पर, तो आंसर इसका चिली होना चाहिए था। तो ऑप्शन में चिली नहीं है, आप चिली ध्यान रखिएगा। देखिएगा कि हाल ही में खबरों में रहा चाबहार बंदरगाह किस देश में, बार बार पूछा जाता है चाबहार जो है ये कहाँ पर है, तो याद रखिएगा चाबहार ईरान में पड़ता है। कहाँ पर? ईरान में, ठीक है। देखिए पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए कोटा हासिल करने वाले पहले भारतीय पुरुष रेसलर कौन बने हैं, बताइए। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए कोटा हासिल करने वाले पहले भारतीय पुरुष रेसलर, यानी कि पहले आप कह सकते हैं पहलवान है, ये रेसलर है। बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये हैं आपके अमन सहरावत। देखिए भारत फ्रांस का संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति, तो पहले तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि शक्ति जो है ये भारत और किस देश के बीच का संयुक्त अभ्यास है, तो ये भारत और फ्रांस का है, ठीक है। और इंदिरा जो है, इंदिरा भारत और रसिया के बीच का है, Indira I N D R A, ये भारत और रसिया का। देखिए I N D से इंडिया, आर ए से रसिया, भारत और रसिया के बीच का इंदिरा है। और शक्ति जो है ये भारत और फ्रांस के बीच का। इसका सातवां संस्करण का आयोजन किस राज्य में किया गया, यह आपसे पूछा जा रहा है। सातवां संस्करण था इसका, और इसका आयोजन किस राज्य में किया गया है, तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया है मेघालय में। चलिए उसके बाद देखिएगा कि दुनिया के सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को सर्वाधिक बार फतह करने का रिकॉर्ड किसने बनाया है, सबसे ज़्यादा बार चढ़ाई किया है, फतह किया है इन्होंने, बताइए। तो फ्रेंड्स ये आपका कामी रीता शेरपा, ठीक है ना, कामी रीता शेरपा हैं। चलिए किस देश ने भारतीय की वीजा फ्री एंट्री की समय सीमा बढ़ा दी है, बताइए। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या होगा इसका, बताइएगा। तो देखिए करेक्ट आंसर ये श्रीलंका हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न के हाल ही में खबरों में रहा सिंकुला पास जो है, ये सिंकुला दर्रा है, सिंकुला दर्रा किस राज्य में, सिंकुला पास। तो सिंकुला पास जो है फ्रेंड्स ये आपके हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है ना, कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है, याद रखिएगा। और कौन कौन से हैं, बड़ा लाचा है, शिपकिला है, ये हिमाचल प्रदेश में है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में स्कूल ऑन व्हील्स पहल किस राज्य में शुरू की गई है। स्कूल ऑन व्हील्स ये पहल जो है ये शुरू किया गया है मणिपुर में, ठीक है ना। भारत के पूर्व राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह की जयंती कब मनाई जाती है? पॉकेट वीटो का प्रयोग किया था इन्होंने, ज्ञानी जैल सिंह, याद होगा आपको। बताइए राइट आंसर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर 5 मई के दिन। चलिए इंटरनेशनल इलेक्शन विजिटर्स प्रोग्राम के तहत, इंटरनेशनल इलेक्शन विजिटर्स प्रोग्राम के तहत भारत ने कितने देश के चुनाव प्रबंध निकायों को आमंत्रित किया है?
तो ये किया था आपके 23। देखिए विश्व पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत की दीप्ति जीवनजी ने कौन सा पदक जीता है? बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही में देखिएगा कि किस संस्थान ने उत्तर भारत में वायु प्रदूषण और स्वास्थ्य प्रभाव पर एक अनुसंधान रिपोर्ट पेश किया है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये पेश किया है आईआईटी जयपुर ने। देखिए आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024। अच्छा, जो पुरुष वाला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 हुआ था जिसमें भारत विजेता हुआ था, उसका आयोजन अमेरिका और वेस्ट इंडीज में हुआ था संयुक्त रूप से, याद रखिएगा। और ये आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 है, इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स ये बांग्लादेश में होगा। चलिए, हाल ही में किस देश ने अपनी नई करेंसी जारी किया है? अपनी नई करेंसी को जारी किया है किस देश ने? तो फ्रेंड्स ये क्या है? जिम्बाब्वे ने, ठीक है ना, जिम्बाब्वे ने किया है। हरारे जो है जिम्बाब्वे की राजधानी है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि NPCI, NPCI international payments limited ने यूपीआई जैसे सेवाओं के लिए किस अफ्रीकी देश के साथ समझौता किया है? तो ये किया है किसके साथ फ्रेंड्स बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? तो ये किया है नामीबिया के साथ, ठीक है ना, नामीबिया के साथ किया, नामीबिया के साथ। देखिए आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था युवराज सिंह को। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ ने हाल ही में किसे ग्रैंड मास्टर की उपाधि से सम्मानित किया है? बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? तो ये सम्मानित किया आपका वैशाली रमेश बाबू को। देखिए विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? विश्व ऊर्जा कांग्रेस 2024 का आयोजन तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया गया? ये किया गया आपके नीदरलैंड में। और हाल ही में चर्चा में रहा भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख आयोग किस मंत्रालय के तहत कार्यरत है? हाल ही में चर्चा में रहा भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख आयोग जो है किस मंत्रालय के तहत ये कार्यरत है? तो याद रखिएगा ये किस मंत्रालय के तहत है? तो ये संस्कृति मंत्रालय के तहत। उसके बाद देखिए भारत की पहली बहुदेशीय ताप और बिजली ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत किस राज्य में हुई है? भारत की पहली बहुदेशीय ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत किस राज्य में हुई है? तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर हुआ है? तो फ्रेंड्स ये हुआ आपका हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। चलिए हाल ही में देखिए सुब्रमण्यम धारेश्वर का निधन हो गया है, वह किस लोक नृत्य के प्रसिद्ध गायक थे? बताइए। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यक्षगान किए थे, ठीक है, प्रसिद्ध ये आपके नर्तक कह सकते हैं। देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाले खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए किस पहल की शुरुआत की घोषणा किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए बताइए। तो फ्रेंड्स ये किया है आपका let's move India, let's move India, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 22 मई 2024 को स्पेन के संगठन का निन्यानवेवां सदस्य बन गया। स्पेन बन गया था निन्यानवेवां सदस्य। आपको अभी मैंने बताया था कि स्पेन जो निन्यानवेवां सदस्य बना था ये किसका बना था? तो फ्रेंड्स यह बन गया था आपका इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। और अभी सौवां सदस्य जो बना है, ये भी मैंने आपको बताया था कि सौवां सदस्य जो है इसका कौन सा बना है देश, तो सौवां सदस्य जो बना है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का वो पराग्वे है, ठीक है, दोनों मैंने आपको बताया था। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस जर्मन लेखिका को उनकी पुस्तक कैरोस, यहाँ अंग्रेजी में दिया गया है, के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए राइट आंसर क्या होगा। पुस्तक का नाम आपको याद रखना है कैरोस, और ये जर्मन की लेखिका है, जर्मनी की, इनको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। बताइए राइट आंसर, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है जेनी एरपेनबेक, ठीक है ना, जेनी एरपेनबेक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि आपका 20 से 21 मई 2024 के मध्य शंघाई सहयोग संगठन की विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक कहां पर आयोजित की गई? एससीओ के विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक, राइट आंसर बताइए। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कजाकिस्तान में। उसके बाद देखिएगा कि 19 मई 2024 को कौन संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले अश्वेत अंतरिक्ष यात्री बन गए हैं? तो फ्रेंड्स ये बन गया आपकी एड ड्वाइट, ठीक है ना, एड ड्वाइट बन गए हैं। चलिए उसके बाद देखिएगा कि वर्ष 2027 महिला विश्व कप की मेज़बानी करने, मेज़बानी के लिए किस देश को चुना गया है? महिला विश्व कप की मेज़बानी, बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर राइट आंसर जो होगा ना वो आपका हो जाएगा ब्राज़ील का। ये मेरे ख्याल से ये महिला फीफा विश्व कप की बात किया जा रहा है, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा किस मंत्रालय ने स्वच्छता और पर्यावरणीय स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए स्वच्छता पखवाड़े का शुभारंभ किया है? तो ये किया आपका आवास और शहरी कार्य मंत्रालय ने। चलिए उसके बाद देखिएगा कि थाईलैंड ओपन का पुरुष डबल्स बैडमिंटन खिताब किसने जीता? पुरुष डबल्स का, ठीक है, पुरुष डबल्स का खिताब आपसे पूछा जा रहा है, बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा पुरुष डबल्स का? करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा कि सात्विक साईराज हैं और चिराग शेट्टी हैं, ठीक है, सात्विक साईराज, रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। देखिए हाल ही में काठमांडू में एक भव्य कार्यक्रम में किस ट्रांस वुमेन को मिस पिंक नेपाल चुना गया है, बताइए। तो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका अनमोल राय को, ठीक है, अनमोल राय को चुना गया है। उसके बाद देखिए चौवालीसवां घर वापसी दिवस किस देश में मनाया गया? चौवालीसवां घर वापसी दिवस जो है यह मनाया गया है बांग्लादेश में। देखिए कौन सी भारतीय जिम्नास्ट एशियाई ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं?
कौन से भारतीय जिम्नास्ट हैं जिन्होंने एशियाई ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं? तो फ्रेंड्स ये बनी है आपकी सृष्टि खंडागले। चलिए उसके बाद देखिए फ्रांस में सतहत्तरवें कांस फिल्म महोत्सव में किसे सर्वश्रेष्ठ लघु फिल्म के लिए कांसला सिनेफ पुरस्कार मिला है? बताइएगा। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका होगा चिदानंद नाइक को। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। देखिए भारत और किस देश के मध्य संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास तर्कस के सातवें संस्करण का आयोजन कोलकाता में किया गया, बताइए। तो ये आपका है भारत और अमेरिका के बीच का, ठीक है, नाम है तर्कस। देखिए ब्लूमबर्ग द्वारा जारी बिलियनियर इंडेक्स 2024 में किस भारतीय को दुनिया के शीर्ष 15 सुपर अमीरों की सूची में शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स ये हैं आपके मुकेश अंबानी और गौतम अडानी। तो ए और सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, दोनों को टॉप 15 में शामिल किया गया है। देखिए अभी सभी ग्लेशियर को खोने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? सारा ग्लेशियर वहाँ पर जो है पिघल गया है। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये आपका वेनेजुएला है। चलिए कराकस इसकी राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि 13 मई 2024 को भारत और ईरान ने किस बंदरगाह के संचालन के लिए 10 वर्षीय अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका बताएंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा आपका चाबहार बंदरगाह, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा bank India international bullion exchange I B I I B X में पहला ट्रेडिंग सह क्लियरिंग सदस्य बना है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये कौन सा बैंक है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये बैंक जो है ये आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। चलिए एस बी आई है। किस सामाजिक कार्यकर्ता को प्रतिष्ठित global pride of Sindhi award 2024 से सम्मानित किया गया है? Global pride of Sindhi award 2024 से सम्मानित किया गया है पवन सिंधी को, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा विश्लेषण एजेंसी एम्बर के अनुसार वर्ष 2023 में कौन सा देश विश्व का तीसरा सबसे बड़ा सौर उत्पादक देश बन गया है, बताइए। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा इसमें से भारत, ठीक है। देखिए 7 मई को कमांडेंट कॉन्क्लेव का छठा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया आपका सैन्य प्रौद्योगिकी संस्थान पुणे में, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे कि हाल ही में पुरातत्वविदों ने कहा 7000 साल पुरानी एक प्रागैतिहासिक बस्ती की खोज किया है? तो इन्होंने कहाँ पर किया है फ्रेंड्स? ये किया पूर्वोत्तर सर्बिया में, सर्बिया में किया है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2024 की थीम क्या है बताइए। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2024 की थीम क्या है? अच्छा अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया कब जाता है तो क्या बताइएगा? बताइए विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है?
राइट आंसर बताइए कब मनाया जाता है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस? तो फ्रेंड्स विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस जो है ये तीन मई के दिन मनाया जाता है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, ठीक है ना, ये तीन मई के दिन मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, हर साल तीन मई को मनाया जाता है। और 2024 में इसका थीम पूछा जा रहा है क्या है, तो इसका थीम जो है फ्रेंड्स वो क्या है, तो a press for the planet, journalism in face of the environmental crisis. चलिए उसके बाद देखिए किस देश में, देखिए माता तीर्थ औंसी, माता तीर्थ औंसी यानी कि मातृ दिवस मनाया गया। बताइए माता तीर्थ औंसी यानी कि मातृ दिवस, तो माता तीर्थ औंसी ही आपसे पूछा जाएगा, बताइए किस देश में मनाया गया। तो फ्रेंड्स ये मनाया गया आपका नेपाल में। देखिए भारतीय सीनि-, सीनियर पुरुष बास्केटबॉल टीम का मुख्य कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है स्कॉट फ्लेमिंग को। देखिए एशियाई अंडर ट्वेंटी और युवा मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाजों ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इसमें टोटल कितने पदक जीते हैं? तैंतालीस पदक जीते हैं। देखिएगा भारत घाना संयुक्त व्यापार समिति का चौथा सत्र जो है कहाँ पर हुआ है? भारत और घाना का संयुक्त व्यापार समिति का चौथा सत्र कहाँ पर संपन्न हुआ है? तो फ्रेंड्स ये हुआ आपका अंका, अंकारा में, ठीक है ना। देखिए तीन मई 2024 को चीन ने किस मिशन को चंद्रमा के सुदूर हिस्से में नमूने एकत्र करने और पृथ्वी पर लाने के लिए लॉन्च किया? बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये आपका है चांगी सिक्स, अभी मैंने बताया था ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि असम राज्य की वन्य जीव जीव विज्ञानी डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को किस पक्षी के संरक्षण के लिए विटली गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? देखिए विटली गोल्ड अवार्ड से डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन, बर्मन को किया गया है। और देखिए ये पूछा गया है किस आपके पक्षी के संरक्षण के लिए, बताइए। तो फ्रेंड्स ये पक्षी जो है यह आपका है ग्रेट एडजुटेंट स्टॉर्क, ठीक है। देखिए हाल ही में शोधकर्ताओं ने दुनिया के सबसे गहरे ज्ञात ब्लू होल, देखिए तामजा ब्लू होल इसका नाम है, इसकी खोज किस स्थान पर किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है कहाँ पर? मैक्सिको में। देखिए छत्तीसगढ़ के किस पर्यावरणविद को प्रतिष्ठित गोल्डमैन एनवायरनमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? गोल्डमैन एनवायरनमेंट पुरस्कार से ये छत्तीसगढ़ के पर्यावरणविद हैं और इनका नाम है आलोक शुक्ला। देखिए तीसरी बार अंतरिक्ष में उड़ान भरने वाले भारतीय मूल के अंतरिक्ष यात्री का क्या नाम है? तीसरी बार इन्होंने जो है अंतरिक्ष में उड़ान भरा है, इनका नाम आपसे पूछा जा रहा है, तो इनका नाम है सुनीता विलियम्स, ठीक है। चलिए अमेरिका की हैं ये, भारतीय मूल की हैं। इक्कीस मई 2024 को किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री की पुण्यतिथि को आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में मनाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इक्कीस मई के दिन, बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा।
तो फ्रेंड्स ये राजीव गांधी जी हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF, ठीक है, द्वारा प्रकाशित विश्व आर्थिक मंच की यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में भारत का स्थान क्या है। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न तो ऐसे बन सकता है कि जो आपका यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक है यह जारी कौन करता है, तो विश्व आर्थिक मंच करता है। इसमें प्रथम स्थान पर अमेरिका है और भारत का रैंक जो है ये 39 है, यानी कि उनचालीसवां है, ठीक है। इस तरह से आप इसको ध्यान रखेंगे। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विश्व महिला एकल टेबल टेनिस रैंकिंग में शीर्ष 25 में जगह बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये बन गई हैं आपकी मनिका बत्रा, ठीक है। मनिका बत्रा ये टेबल टेनिस से संबंधित हैं, याद रखेंगे आप। देखिए 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान कौन बने हैं? 2024 पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान, तो अभी मैंने इनका नाम बताया था, अमन सहरावत हैं ये। देखिए हाल ही में किस देश के कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर तीसवीं बार चढ़ाई करके नया रिकॉर्ड बनाया? तीसवीं बार इन्होंने चढ़ाई किया है और ये कहाँ की हैं? तो ये नेपाल की हैं कामी रीता शेरपा, ठीक है ना। इस चीज़ को आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, बड़ा ही महत्वपूर्ण है। चलो उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सतहत्तरवां कांस फिल्म फेस्टिवल में किस एक्ट्रेस को guest of honour Palme d'Or से सम्मानित किया गया है? वीवीआई क्वेश्चन है। पाम डियोर पुरस्कार गेस्ट ऑफ ऑनर से सतहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल में किस एक्ट्रेस को सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये एक्ट्रेस हैं मेरिल स्ट्रीप, ठीक है ना, इनका नाम याद रखिएगा मेरिल स्ट्रीप, ठीक है। चलिए उसके बाद अब हम लोग अगला प्रश्न करेंगे। 14 मई 2024 को मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? बताइए कौन सा स्थापना दिवस? तो ये 250वां स्थापना दिवस इसने मनाया है, 250, क्लियर। चलिए नागरिकता संशोधन कानून के तहत पहली बार कितने लोगों को भारतीय नागरिकता दी गई है? तो फ्रेंड्स ये 14 करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिएगा कि समागम आर्ट फेस्ट 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? समागम आर्ट फेस्ट 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया है नई दिल्ली में। देखिए संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन की असेंबली में किसे अस्थायी सदस्य बनाने का प्रस्ताव पास हुआ है? तो किसको पास किया गया है फ्रेंड्स बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर इसका क्या होगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपके फिलिस्तीन को, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए किस देश ने चीन के साथ मिलकर के अपना पहला moon mission I cube Q launch किया है? आई क्यूब क्यू जो है यह लॉन्च किया है किस देश ने? तो पाकिस्तान ने किया है, ठीक है ना, ये पाकिस्तान ने किया है। इंपॉर्टेंट है ये भी प्रश्न। देखिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिव्यांग social activist doctor K S Rajanna को किस पुरस्कार से अलंकृत किया है? बताइए के एस राजन्ना को किस पुरस्कार से अलंकृत किया है? तो इन्होंने किया है फ्रेंड्स पद्मश्री से, ठीक है, पद्मश्री से अलंकृत किया गया है। ये सोशल एक्टिविस्ट हैं, दिव्यांग हैं चलिए, भारत की जो लोक कला और जनजातीय परंपराओं को दर्शाने वाली प्रदर्शनी स्वदेश है, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? स्वदेश का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन जो किया गया है ये कहाँ पर किया गया है बताएंगे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दुबई में। देखिएगा कि अमूल आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए किस देश का आधिकारिक प्रायोजक बना है? अमूल जो है बताइएगा, स्पॉन्सर बना है यह अमूल। तो फ्रेंड्स ये बन गया है कहाँ का? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका श्रीलंका में, ठीक है ना, श्रीलंका यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस अभिनेता को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? बताइए किस अभिनेता को लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? तो देखिए लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से अमिताभ बच्चन जी को सम्मानित किया गया। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि 24 से 30 अप्रैल 2024 को मनाए गए विश्व टीकाकरण सप्ताह 2024 का विषय क्या था? 24 से 30 अप्रैल 2024 के मध्य यह मनाया गया है विश्व टीकाकरण सप्ताह, इसका विषय क्या था? तो देखिए फ्रेंड्स इसका विषय जो था यह आपसे पूछा जा रहा है, इसका विषय क्या था? तो इसका विषय था आपका ऑप्शन बी, ठीक है, ठीक है ना, humanly possible immunisation for all. चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया है? किसने किसने हाल ही में देखिए सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है आपका अजीत डोभाल जी ने। चर्चा में रहा रवांडा बिल किस देश में पारित किया गया है? रवांडा बिल देख सकते हैं आप, रवांडा बिल। तो रवांडा बिल को जो है किस देश में पारित किया गया है? तो ये ब्रिटेन में, ठीक है। देखिए हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत 14 साल के नाबालिग को 30 सप्ताह के गर्भ की समाप्ति को अनुमति दी है? गर्भ की समाप्ति के। तो राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 142 हो जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड 2024 में किस खिलाड़ी को world sports women of the year का पुरस्कार जीता है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर बताइए फ्रेंड्स, किसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट करके बताइए कि लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड 2024 में किस खिलाड़ी ने world sports women of the year का खिताब जीता है? बताइए। Sports women of the year ये जीता है एताना बोनमती ने, ठीक है ना, एताना बोनमती ने जीता है, ये स्पेन के हैं। अगर वहीं पुरुष खिलाड़ी पूछता, ठीक है ना, किस खिलाड़ी ने वर्ल्ड स्पोर्ट्स वुमेन ना लिख करके यहाँ पर स्पोर्ट्स मैन लिखता, तो ये नोवाक जोकोविच जीते हैं सर्बिया के, ठीक है ना, सर्बिया के नोवाक जोकोविच जीता है लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स पुरस्कार 2024। अच्छा, अगर पूछा जाए कि सड़सठवें बैलन डी'ओर पुरस्कार किसने जीता है 2023 में, बैलन डी'ओर पुरस्कार, तो ये जीता है लियोनेल मेसी ले, अर्जेंटीना के हैं, और महिला में जीता है एटोना बोनमाटी नहीं जीता है, ठीक है ना, एटाना बोनमाटी नहीं जीता है। तो ये सब आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अगला प्रश्न देखिएगा कि किस राज्य सरकार ने देखिए सभी अधिकारियों के लिए डिजिटल हस्ताक्षर अनिवार्य किए हैं? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? किस राज्य सरकार ने सभी अधिकारियों के लिए डिजिटल हस्ताक्षर अनिवार्य किया है? तो ये जम्मू कश्मीर ने किया है। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एम्बेसडर के रूप में जो है नियुक्त किया गया है उसैन बोल्ट को, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि हाल ही में चर्चा में रहा असदोद बंदरगाह जो है किस देश में स्थित है? असदोद बंदरगाह जो है यह किस देश में स्थित है? तो असदोद जो है ये इजराइल में है, ठीक है ना, इजराइल में है, याद रखिएगा इजराइल में है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2023 में विश्व की आपदा राजधानी के रूप में किसे घोषित किया गया है? विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा जो है जारी रिपोर्ट के अनुसार 2023 में विश्व मौसम आपदा विश्व की आपदा राजधानी के रूप में किसे घोषित किया गया है? तो ये किया गया है एशिया को, ठीक है ना, एशिया को किया गया है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, एशिया को किया गया है। देखिए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला वाइस चांसलर कौन बनी है बताइए? तो बनी ये बनी है नाइमा खातून बनी है, ठीक है, नाइमा खातून। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सतहत्तरवें कांस फिल्म फेस्टिवल में ला सिनेफ, ठीक है, सेक्शन में चुने जाने वाली sunflowers were first ones to know कौन सी भारतीय फिल्म बन गई है? तो ये बन गई है आपकी कौन सी? तो ये पहली बनी है, ठीक है। देखिए आईपीएल के इतिहास में 200 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने हैं आईपीएल के इतिहास में, इंडियन प्रीमियर लीग के इतिहास में? राइट आंसर बताइए। तो फ्रेंड्स ये बन गए हैं कौन? युजवेंद्र चहल बने हैं। देखिए किस पश्चिम एशिया देश में पहली बार हिंदी में रेडियो का प्रसारण किया गया? पश्चिम एशिया देश में, वेस्ट एशियन कंट्री है या, बताइए। तो फ्रेंड्स ये आपका है कुवैत में, ठीक है ना, कुवैत राइट आंसर होगा यहाँ पर। देखिए हाल ही में किस प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता को वेल्स यूनिवर्सिटी के द्वारा साहित्य में मानद डायरेक्टर की उपाधि जो है प्रदान किया गया है, उपाधि से इनको सम्मानित किया गया है, ठीक है ना, वेल्स यूनिवर्सिटी के द्वारा साहित्य में मानद डॉक्टरेट की उपाधि से। तो फ्रेंड्स ये किया है आपके रामचरण को किया गया है, रामचरण जो साउथ के सुपरस्टार हैं। देखिए भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी किस शहर में शुरू की गई है? भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी किस शहर में शुरू की गई है? तो फ्रेंड्स ये शुरू कहाँ पर किया गया है? ये किया गया है दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में। चलिए अब आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, किस राज्य में परमवीर चक्र उद्यान का उद्घाटन किया गया है? तो फ्रेंड्स ये तमिलनाडु में किया गया। कहाँ पर? तमिलनाडु में। देखिए किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 मिला है? तो ये मिला है डॉक्टर पाउलूरी सुब्बाराव को, पी सुब्बाराव, याद रखिएगा पी सुब्बाराव, ठीक है। चलिए देखिए अमेरिका ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में किस देश को एक अलग राज्य के रूप में मान्यता देने के एक प्रस्ताव को रोकने के लिए अपने वीटो पावर का, वीटो शक्ति का इस्तेमाल किया है?
तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फिलिस्तीन, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए हाल ही में किस राज्य में खोंगजोम दिवस मनाया गया है? खोंगजोम दिवस मनाया गया है किस राज्य में, बताइए। तो फ्रेंड्स ये खोंगजोम दिवस जो है ये मनाया गया है कहाँ पर? तो मणिपुर में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। देखिए गुजरात की किस लोकसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार मुकेश दलाल को निर्विरोध चुना गया है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर इस सूरत से, ठीक है। चलिए भारत में, भारत ने पहली बार किस देश को BrahMos supersonic cruise missile export किया है? एक्सपोर्ट किया यानी कि इसको दिया है, ठीक है ना, बताइए राइट आंसर इसका क्या होगा? तो फ्रेंड्स यह फिलीपींस को दिया है, ठीक है ना। चलिए संयुक्त राष्ट्र देखिए जनसंख्या कोष की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार आगामी कितने वर्षों में भारत की जनसंख्या दोगुनी हो जाएगी? किसके रिपोर्ट में? संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की रिपोर्ट के अनुसार कितने वर्षों में भारत की जनसंख्या दुगुनी हो जाएगी? तो फ्रेंड्स ये हो जाएगी आपकी सतहत्तर वर्षों में। उसके बाद देखिए केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने प्रारंभिक बचपन देखभाल एवं शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम 2024 के लिए कौन सा पाठ्यक्रम जारी किया है? इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन, आधारशिला। उसके बाद देखिए हाल ही में कौन भारतीय नौसेना के प्रमुख बने हैं, बताइए। तो भारतीय नौसेना के प्रमुख बने हैं दिनेश कुमार त्रिपाठी। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत ने किस वर्ष तक मलबा मुक्त अंतरिक्ष मिशन हासिल करने का लक्ष्य रखा है? तो फ्रेंड्स ये रखा है 2030 तक। 14 अप्रैल को किस महान व्यक्ति की जयंती मनाई जाती है? 14 अप्रैल को मनाया जाता है बाबा साहब अंबेडकर का। चलिए उसके बाद देखिए किस क्रिकेटर को हाल ही में वर्ष 2024 के लिए Wisden leading cricketer of the year के रूप में चुना गया है? तो ये क्रिकेटर जो है ये कौन है? तो पैट कमिंस और नेट साइबर ब्रंट है, यानी कि ए और बी दोनों राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि पांचवा टी ट्वेंटी डिफ आईपीएल का खिताब किसने जीता है? डिफ आईपीएल, ठीक है, डेफ आईपीएल का खिताब। तो फ्रेंड्स ये जीता है डिफ बेंगलोर बादशाह ने, ठीक है। चलिए चर्चा में रहा ज्वालामुखी माउंट एरेबस किस महाद्वीप में स्थित है? माउंट एरेबस जो है ये किस देश में स्थित है? तो फ्रेंड्स ये आपके अंटार्कटिका में है, ठीक है, किस महाद्वीप में पूछ रहा है। उसके बाद देखिए अयोध्या में श्री राम सूर्य तिलक कार्यक्रम में किस भारतीय संस्थान ने अहम भूमिका निभाया है? तो ये संस्थान जो है यह आपका इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स है, ठीक है। चलिए स्पेनिश पारा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स इसमें भारत ने टोटल जो है 22 मेडल जीते हैं स्पेनिश पैरा बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 में। देखिए किस बॉलीवुड अभिनेत्री को हालिया जारी टाइम मैगजीन की दुनिया, टाइम मैगजीन की दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है? ये कौन सी अभिनेत्री हैं, कौन सी हीरोइन है? तो ये हैं आपकी आलिया भट्ट। देखिए साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है?
साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में भारत को स्थान मिला है दसवां और रूस इसमें प्रथम स्थान पर है, ठीक है ना। भारत को दसवां स्थान इसमें मिला है, याद रखेंगे। चलिए उसके बाद अब हम लोग अगला प्रश्न करेंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किर्गिस्तान में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत के पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते हैं? अभी मैंने बताया था किर्गिस्तान के बिश्केक में हुआ था ये आपका एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन, और इसमें भारत ने टोटल जो है कितने पदक जीते थे? तो नौ मेडल जीते थे, चार रजत पदक था और पाँच कांस्य पदक था। इसमें स्वर्ण पदक नहीं जीता था, तो चार और पाँच यहाँ पर नौ राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि दुनिया के सबसे व्यस्त एयरपोर्ट में दिल्ली एयरपोर्ट की रैंक क्या है। दुनिया के सबसे व्यस्त एयरपोर्ट में दिल्ली एयरपोर्ट की रैंक दसवां है, ठीक है। देखिए पेरिस ओलंपिक की ज्यूरी में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है, ठीक है, बताइए राइट आंसर क्या होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये बनी है आपकी बिल्किस मीर, ठीक है। देखिए किस भारतीय अभिनेत्री को हार्वर्ड विश्वविद्यालय ने South person of the year पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया है, बताइए। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर देखिए अवंतिका वंदनपो, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि हाइब्रिड पिच तकनीक का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा है? तो यह स्टेडियम है आपका धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश वाला। चलिए भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा रीन्यूएबल एनर्जी पार्क, ठीक है ना, नवीकरणीय आप कह सकते हैं ऊर्जा पार्क बनाया गया है। तो राइट आंसर इसका क्या होगा फ्रेंड्स, गुजरात में। देखिए हाल ही में स्पेस इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? स्पेस इंडिया ने, स्पेस इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर जो है नियुक्त किया है संजना सांधी को। आर्टेमिस समझौते में शामिल होने वाला उनचालीसवां देश कौन सा है, बताइए। तो उनचालीसवां देश जो है यह आपसे पूछा गया है, यह है आपका स्लोवेनिया। अभी मैंने कराया भी था आपको। टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स ये बने हैं हिटमैन रोहित शर्मा। किस देश ने Angara A five rocket launch किया है? अंगारा ए फाइव रॉकेट को किस देश ने लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये किया आपका रशिया ने, रूस ने। चलिए ब्लू ओरिजिन के अंतरिक्ष मिशन के द्वारा अंतरिक्ष यात्रा करने वाले पहले भारतीय कौन बनेंगे, बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स ये बनेंगे गोपीचंद थोटाकुरू कुरा, ठीक है ना। किस देश के गणितज्ञ और कंप्यूटर वैज्ञानिक देखिए ए बी विगडर्शन को वर्ष 2023 के लिए ट्यूरिंग पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ट्यूरिंग पुरस्कार इंपॉर्टेंट है ये। ट्यूरिंग पुरस्कार ए बी विगडर्शन को दिया गया है और ये किस देश के हैं? गणित और कंप्यूटर के क्षेत्र में दिया जाता है ट्यूरिंग पुरस्कार, ठीक है। कंप्यूटर के क्षेत्र में ट्यूरिंग पुरस्कार दिया जाता है, कंप्यूटर के क्षेत्र में। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा?
करेक्ट आंसर इंपॉर्टेंट है, इसराइल के हैं ये। देखिए डॉक्टर मैकलम आदिशेषिया, देखिए डॉक्टर मैकलम आदिशेषिया राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? तो फ्रेंड्स ये दिया गया है किसको? प्रोफेसर सुरेंद्र एस जोधका को दिया गया है। देखिए हाल ही में जारी हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 के अनुसार यूनिकॉर्न के मामले में भारत विश्व में किस, किस स्थान पर है? भारत तीसरा स्थान पर है। चलिए भारत और किस देश की सेना के मध्य एक्सरसाइज दस्तलिक का आयोजन किया गया? तो दस्तलिक जो है यह भारत और उज्बेकिस्तान के बीच का है, ठीक है। चलिए अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स यह 12 अप्रैल के दिन मनाया जाता है। देखिए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा हाल ही में जारी ग्लोबल हेपेटाइटिस रिपोर्ट 2024 के अनुसार कितने भारतीयों की मृत्यु हेपेटाइटिस बी के कारण हुई है? तो फ्रेंड्स ये हुई आपकी 2.9 करोड़, ये आंकड़ा याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चर्चा में रहा। देखिए बेपी कोलंबो मिशन किन दो अंतरिक्ष एजेंसियों की संयुक्त परियोजना है? बेपी कोलंबो, तो यह मिशन है आपका ईएसए और जाक्सा का। जाक्सा जापान का अंतरिक्ष एजेंसी है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि गणगौर उत्सव 2024 का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो गणगौर उत्सव मनाया जाता है राजस्थान में, याद रखेंगे आप। किस देश ने 8 अप्रैल 2024 को जिग नामक एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा लॉन्च किया है? ठीक है ना, जेड आई जी नामक एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा को लॉन्च किया है किस कंट्री ने? यह कंट्री जिम्बाब्वे है, ठीक है। नई मुद्रा को इसने लॉन्च किया, अभी मैंने बताया था। देखिए 9 अप्रैल 2024 को किस राज्य में उगादी महोत्सव मनाया गया? देखिए उगादी जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स उगादी महोत्सव मनाया जाता है आपके आंध्र में, तेलंगाना में और कर्नाटक में, सभी में, ठीक है। हाल ही में चर्चा में रहा सेनकाकू द्वीप किस महासागर पर अवस्थित है? सेनकाकू द्वीप जो है यह स्थित है प्रशांत महासागर में, ठीक है, सेनकाकू द्वीप। चलिए उसके बाद देखिएगा कि सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य कौन बने हैं? अच्छा सबसे पहले आप लोग मुझे सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष का नाम बता दीजिएगा, मैंने आपको कई बार बताया है। चलिए राइट आंसर क्या होगा इसका पूर्णकालिक सदस्य के रूप में? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर मनोज पांडा को, ठीक है ना, मनोज पांडा याद रखिएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट अनुसार 2000 से 2023 तक भारत में कितना वृक्ष क्षेत्र कम हुआ है? ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच रिपोर्ट के अनुसार मतलब 23 साल में 2000 से लेकर के 2023 तक कितना वृक्ष कम हुआ है? तो फ्रेंड्स ये आपका राइट आंसर क्या होगा बताएंगे। तो ये आपका 2.33 मिलियन हेक्टेयर जो है इतना वृक्ष क्षेत्र जो है क्षेत्रफल में कम हुआ है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे। चलिए उसके बाद देखिएगा कि चुनाव आयोग ने मतदाताओं को प्रोत्साहित करने के लिए किस अभिनेता को एम्बेसडर नियुक्त किया है?
तो एम्बेसडर नियुक्त किया था किसको? तो ये आयुष्मान खुराना को, ठीक है। देखिए 8 अप्रैल 2024 को किस मंत्रालय द्वारा भारत में पहली बार त्रिसेवा सम्मेलन परिवर्तन चिंतन आयोजित किया गया? तो ये किया गया आपका रक्षा मंत्रालय के द्वारा। देखिए 22 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। वहीं पूछा गया है कि 22 अप्रैल 2024 को किस देश के साथ विश्व पृथ्वी, किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया? 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है, ठीक है, जल दिवस याद रखिएगा 22 मार्च के दिन। चलिए तो बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा। तो इसका आंसर होगा प्लानेट वर्सेस प्लास्टिक्स। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन बना है? पहला प्राइवेट बैंक कौन सा बन गया है? तो यह बैंक है एच डी एफ सी। कहाँ पर? लक्षद्वीप में। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाले एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक कौन है? यानी कि जो आपका वेट लिफ्टर है जो है ये कौन सी है? तो फ्रेंड्स ये आपकी मीराबाई चानू, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 16 से 18 अप्रैल तक, 16 से 18 अप्रैल तक विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का 16वां संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया? बताइए। तो ये कहाँ पर आयोजित किया गया फ्रेंड्स? ये संयुक्त अरब अमीरात में किया गया। देखिए 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। वहीं पूछा गया 7 अप्रैल को किस विषय के साथ विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार। किस देश ने राष्ट्रमंडल खेल 2026 की मेजबानी से इनकार कर दिया है? तो यह देश कौन सा है फ्रेंड्स बताएंगे? सिंगापुर है, ठीक है, सिंगापुर राइट आंसर होगा यहाँ पर। देखिए विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी जो वाडा है, ठीक है ना, इसकी रिपोर्ट के अनुसार 2022 में सबसे अधिक डोपिंग के मामलों की संख्या किस देश में पाई गई है? तो सबसे ज़्यादा भारत में पाई गई। उसके बाद देखिए 1 अप्रैल 2024 को किन दो देशों ने उन्नत कृत्रिम बुद्धिमत्ता सुरक्षा यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस परीक्षण पर एक समझौता किया है? तो ये कौन से देश हैं? तो ये अमेरिका और ब्रिटेन है। उसके बाद देखिए भारत के पहले private sub metre resolution surveillance satellite को किसने लॉन्च किया है? भारत का पहला है ये private sub metre resolution resolution surveillance satellite, इसको लॉन्च किया है किसने? तो ये टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड ने, ठीक है। देखिए इजरायल ने ईरानी हमले को रोकने के बाद अपने डिफेंस ऑपरेशन का नाम क्या दिया था? इजरायल ने ईरानी हमले को रोकने के बाद जो उसका डिफेंस ऑपरेशन था उसका क्या नाम दिया? तो उसका नाम दिया था आयरन शील्ड, ठीक है ना, याद रखिएगा आयरन शील्ड नाम दिया था। चलिए 4 अप्रैल 2024 को नाटो का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो 1949 में इसकी स्थापना हुई थी। और देखिए 4 अप्रैल 2024 को इसका कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया था? सिंपल सा है, आप बता सकते हैं, जैसे मैंने आपको बता ही दिया जोड़ करके पचहत्तरवां, ठीक है ना। चलिए देखिए मियामी ओपन टेनिस 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? मियामी ओपन टेनिस 2024 में पुरुष एकल का खिताब, तो फ्रेंड्स ये कि, किसने जीता है? ये जीता है जानिक सिनर ने, ठीक है, याद रखिएगा इनका नाम। चलो उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में शुरू किए गए चिराग योजना का संबंध किस राज्य से है? तो चिराग योजना का संबंध जो है ये हरियाणा से है। चलिए विश्व बैंक ने, देखिए विश्व बैंक ने क्या प्रश्न कर रहा है कि विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2024-25 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना प्रतिशत रहने का आकलन किया है? तो विश्व बैंक ने कितना प्रतिशत रहने का आकलन किया है? छः दशमलव छः प्रतिशत। 2024 में कितने भारतीयों को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया है बताइए? कितने भारतीयों को मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया है? तो ये चार व्यक्तियों को, ठीक है ना। कर्पूरी ठाकुर हैं बिहार के, इनमें आप उनका नाम जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न में आपसे मरणोपरांत पूछा गया। वैसे पांच लोगों को जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया है, लेकिन मरणोपरांत चार लोगों को दिया गया है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस राज्य के तिरंगा बर्फी और ढलुआ मूर्ति को जीआई टैग दिया गया है? तो ये किस राज्य के हैं फ्रेंड्स? तो ये आपके हैं कहाँ के? उत्तर प्रदेश के। देखिए अगला प्रश्न हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विश्व का पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है बताइए? तो ये किया गया है बेल्जियम में। देखिए किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी लॉन्च की गई है? किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के द्वारा कैंसर के लिए भारत की पहली जीन थेरेपी लॉन्च की गई, घरेलू जीन थेरेपी? तो ये लॉन्च की गई आपकी आईआईटी बॉम्बे के द्वारा। चर्चा में रहा देखिए कच्चा थीवी द्वीप जो है भारत और किस देश के मध्य स्थित है? कच्चा थीवी, तो ये भारत और किसके मध्य है? श्रीलंका के मध्य है। खबरों में रहा देखिएगा मुस्क बोधजी किस्म किसकी एक जो है किस्म है, किसकी किस्म है ये, किसकी बना लीजिए इस तरह से, किसकी एक किस्म है? तो ये किस्म है आपकी चावल की, ठीक है ना, धान की। देखिए इंटरनेशनल चेस फेडरेशन द्वारा हाल ही में जारी रैंकिंग के अनुसार अप्रैल 2024 में भारत के सबसे शीर्ष शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बने हैं अर्जुन एरियागासी, एरी, एरिगासी, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि किस टीम ने छप्पनवीं राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप 2023-24 में महिला और पुरुष दोनों का खिताब जीता है। महिला और पुरुष दोनों का खिताब जीता है। तो फ्रेंड्स ये आपका है महाराष्ट्र। देखिए भारत ने किस देश के सीतवे बंदरगाह जो है किस देश में उसको संचालित किया है? सीतवे बंदरगाह, तो फ्रेंड्स ये म्यांमार में है सीतवे बंदरगाह, याद रखिएगा। चाबहार ईरान में है, ठीक है। चलिए मेनिंजाइटिस के लिए टीका लगाने वाला पहला देश कौन सा बना है? मेनिंजाइटिस मस्तिष्क से संबंधित बीमारी है और पहला देश जो बना है ये नाइजीरिया बना है। चलिए देखिए खाद्य अपशिष्ट सूचकांक 2024 किस संस्था के द्वारा जारी किया गया है बताएंगे राइट आंसर क्या होगा? खाद्य अपशिष्ट सूचकांक 2024 बताइए किस संस्था के द्वारा जारी किया गया है?
तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो जारी किया गया है, ये जारी किया गया है किस संस्था के द्वारा? तो ये आपका यूएनईपी के द्वारा, ठीक है। इन्वायरमेंटल प्रोग्राम जो है यूनाइटेड नेशन का। देखिए कौन सा देश आंशिक रूप से यूरोप के सेंगेन क्षेत्र में शामिल हुआ है? यूरोप के सेंगेन क्षेत्र में आंशिक रूप से शामिल हुआ है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये आपका बी और सी दोनों हो जाएगा, यानी कि बुल्गारिया और रोमानिया, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में किसने नवीकरणीय ऊर्जा श्रेणी क्षेत्र में स्कॉच ईएसजी पुरस्कार 2024 हासिल किया है? बताइए राइट आंसर क्या होगा। जो फ्रेंड्स ये हासिल किया है आरईसी लिमिटेड ने, ठीक है ना, रेक लिमिटेड ने। देखिए 1 अप्रैल 2024 को किस राज्य ने अपना नवासीवां स्थापना दिवस मनाया है? 1 अप्रैल के दिन मनाता है। तो ये कौन सा राज्य है? यह राज्य है ओडिशा, ठीक है। चलिए, और 1 मई के दिन गुजरात, महाराष्ट्र, मैंने बताया था हाल ही में खबरों में रहा इराह, देखिए अंग्रेजी में भी लिखा गया, क्या है यह एक इराह जो है ये क्या है? तो इराह जो है यह एक एआई आधारित फिल्म है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि जूठित सुमिनवा तुलुका, नाम देखिएगा, जूठित सुमिनवा तुलिका किस देश, अफ्रीकी देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो ये बनी है फ्रेंड्स आपकी कांगो की, ठीक है। चलिए चर्चित भोजशाला और कमाल मौला मस्जिद, चर्चित भोजशाला और कमाल मौला मस्जिद किस राज्य में स्थित है? तो ये किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स ये जो है आपके मध्य प्रदेश में है। देखिए नई दिल्ली में आयोजित किया गया हॉकी इंडिया अवार्ड्स 2023 में किसे player of the year award से सम्मानित किया गया? Player of the year award से सम्मानित किसको किया गया? तो फ्रेंड्स किया गया है ये आपके ए और बी, यानी कि हार्दिक सिंह और सलीमा टेटे दोनों को, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा 1 अप्रैल 2024 को आरबीआई का कौन सा स्थापना दिवस हुआ था? 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया जाता है। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखेंगे तो इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, 293 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नब्बेवां, ठीक है ना। अच्छा आरबीआई की स्थापना वर्ष अगर पूछा जाएगा तो क्या बताइएगा? बताइए आरबीआई का स्थापना वर्ष अगर आपसे पूछा जाए तो आप घटा लीजिए 90, कमेंट करके 90 वर्ष 2024 में से आप कमेंट करके मुझे बताइए, ठीक है ना। चलिए आगे मैं आपको बता दूंगा। चलिए वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत का कुल रक्षा निर्यात कितना रहा है, ये आपसे पूछा गया है। वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत का कुल रक्षा निर्यात कितना रहा है? तो फ्रेंड्स ये आपका रहा है इक्कीस हज़ार तिरासी करोड़ रुपया, ठीक है। देखिए किस राज्य के पाली जिले में दुनिया के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन किया गया है? किस जिले के, किस राज्य के पाली जिले में? तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो ये पाली जिला जो है ये राजस्थान का है, ठीक है। कहाँ का है? राजस्थान का है, ठीक है, राजस्थान का है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, क्लियर ना। चलिए अब अगला प्रश्न करेंगे फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा।
देखिए अगला प्रश्न क्या पूछा रहा है, पूछा जा रहा है। तो अगला प्रश्न है कि दुबई के प्रसिद्ध मैडम तुसाद संग्रहालय, मैडम तुसाद संग्रहालय में किस तेलुगु अभिनेता की मोम की प्रतिमा प्रतिस्थापित कर उन्हें सम्मानित किया गया है? तो ये कौन तेलुगु अभिनेता है? तो ये है आपके अल्लू अर्जुन, ठीक है। भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन संकल्प चलाया है, ठीक है ना। इसके तहत किस ईरानी जहाज और 23 पाकिस्तानी नागरिकों के चालक दल को लुटेरे से बचाया है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? कौन सा ईरानी जहाज है और 23 पाकिस्तानी नागरिकों के चालक दल को लुटेरे से बचाया है? तो राइट आंसर इसका आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर अल कंबर, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि यूएनडीपी द्वारा जारी तीसरी खाद्य अपशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट 2024 के अनुसार विश्व के प्रति व्यक्ति भोजन बर्बादी कितनी है? तो फ्रेंड्स ये आपकी है 79 किलोग्राम, यानी कि उन्यासी किलोग्राम, ठीक है, उन्यासी किलोग्राम करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर ना। अच्छा, आरबीआई की स्थापना आपने बताया है 1 अप्रैल 1935 को हुई थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए 1935 को, 1 अप्रैल 1935 को। अच्छा, आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था ये आप मुझे बताइएगा। इसका जो नेशनलाइजेशन है, राष्ट्रीयकरण कब किया गया था ये, ये आप मुझे बताइएगा, ठीक है। चलिए एक प्रश्न फिर से मैंने आपसे पूछ लिया। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन और मानव विकास संस्थान, देखिए आईएचडी, ठीक है ना, द्वारा जारी भारत रोजगार रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत के कितने प्रतिशत युवा बेरोजगार हैं? बताइए राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये आपके हो जाएंगे 83%, ठीक है, तिरासी प्रतिशत। देखिए किस राज्य के जापी, एक पारंपरिक शंक्वाकार टोपी है यह, इसको जीआई टैग दिया गया है। बताइए किस राज्य का है जिसको कि जीआई टैग दिया गया है? तो फ्रेंड्स ये जो जापी है ना, ये किस राज्य का है? तो जापी जो है ये असम का है, ठीक है। चलिए देखिए हाल ही में पहल वैश्विक असमानता, पहला सॉरी पहल नहीं है पहला, हाल ही में पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार से किससे सम्मानित किया गया है? क्योंकि पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट है, वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार, बताइए। तो फ्रेंड्स ये आपके ए और बी दोनों हो जाएगा, जेम्स बॉयस और बीना अग्रवाल को। चलिए उसके बाद देखिए जल संसाधन नियंत्रण पट लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बना है? जल संसाधन नियंत्रण पट लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो पहला राज्य बन गया राजस्थान। कहाँ में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए हाल ही में ऑपरेशन इंद्रावती शुरू किया गया। वीवीआई क्वेश्चन है, ऑपरेशन इंद्रावती बताइएगा। तो ऑपरेशन इंद्रावती हैती में शुरू किया गया, ठीक है ना, हैती में। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में किस राज्य के छह स्थलों को यूनेस्को की सूची में अस्थायी रूप से शामिल किया गया, अस्थायी रूप से, ठीक है ना। तो ये कहाँ के हैं? तो फ्रेंड्स ये आपके हैं मध्य प्रदेश के। एबल पुरस्कार 2024 से किससे सम्मानित किया गया? एबल पुरस्कार गणित के क्षेत्र में दिया जाता है और ये किसको दिया गया है?
बताएंगे राइट आंसर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिएगा डी, मिशेल टेलाग्रैंड को दिया गया है, ठीक है। चलिए देखिएगा कि नेपाल के किस शहर को पर्यटन राजधानी बनाने की घोषणा किया गया है। नेपाल के किस शहर को पर्यटन राजधानी बनाए जाने की घोषणा किया गया है? तो ये आपका पोखरा है, बहुत ही रमणीय जगह है पोखरा। चलिए वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में 143 देशों की सूची में औसतन कितने स्कोर के साथ 126वें स्थान पर जो है भारत रहा है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2024 में। अच्छा, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के बारे में मैंने आपको बताया था कि विश्व खुशहाली रिपोर्ट में जो है भारत 143 देशों की सूची में 126वां स्थान पर रहा है और इसमें पहला स्थान जो था ये फिनलैंड का था, क्लियर ना, इसको आप याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यहाँ पर पूछा गया है कितने स्कोर के साथ, तो स्कोर भी आप, आप याद रख लीजिएगा। देखिए स्कोर जो है ये आपका है ये 4.1। देखिए मलयालम भाषा के प्रसिद्ध कवि प्रभा वर्मा को उनकी किस कृति के लिए प्रतिष्ठित 33वें सरस्वती सम्मान 2023 दिया गया है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है 33वें, अ, आपका प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान, ठीक है, याद रखिएगा फ्रेंड्स, सरस्वती सम्मान से प्रश्न बन सकता है, इसीलिए इसको आप निश्चित रूप से याद रखिएगा। तो देखिए प्रभा वर्मा को दिया गया है 33वां सरस्वती सम्मान 2023, ठीक है ना, प्रभा वर्मा को, और उनकी किस कृति के लिए दिया गया है तो याद रखिएगा रौद्र सात्विकम, रौद्र सात्विकम के लिए इनको दिया गया है। ये तो सरस्वती सम्मान हो गया। अगर आपसे पूछा जाए 33वां व्यास सम्मान किसको दिया गया है, 33वां व्यास सम्मान, तो ये दिया गया है पुष्पा भारती को, पुष्पा भारती को दिया गया है, ठीक है ना, पुष्पा भारती को उनके संस्मरण यादें यादें और यादें के लिए, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए फ्रेंड्स कि अंठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 में किसको दिया गया, अंठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार, तो ये दिया गया है किसको, उर्दू कवि गुलजार और जगत गुरु रामभद्राचार्य को। ये दोनों नाम आप याद रखिएगा, ठीक है, उर्दू कवि गुलजार हैं और जगत गुरु रामभद्राचार्य को दिया गया है, क्लियर। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2023 जो तिरपनवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार था, ये किसको दिया गया, वहीदा रहमान को दिया गया है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए बत्तीसवां व्यास सम्मान, अ, किसको, मैंने व्यास बता दिया ना, बत्तीसवां बता देता हूँ, ज्ञान चतुर्वेदी याद रखिएगा। बिहारी पुरस्कार पूछा जाएगा बत्तीसवां 2022 में माधव हाडा को दिया गया था, ठीक है ना, तो ये सब आप याद रखिएगा। एबल पुरस्कार लुइस कैफरेली को 2023 में दिया गया है, ठीक है, लुइस कैफरेली को एबल पुरस्कार दिया गया था। और अभी मैंने, अ, एबल पुरस्कार के विजेता का भी मैंने आपको नाम बताया है, ठीक है, 2024 में मिशेल टेलाग्रांड को दिया गया है, ठीक है। चलिए देखिए I Q air द्वारा जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 में प्रदूषण के मामले में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, बताइएगा। राइट आंसर क्या होगा, भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए इसमें भारत को जो स्थान प्राप्त हुआ है ये आपका तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। देखिए किस वर्ष 2024 का संगीत, अ, किस वर्ष 2024 का संगीत कलानिधि पुरस्कार दिया गया है?
तो फ्रेंड्स ये किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है टीएम कृष्णा को। देखिए अगला प्रश्न पढ़िएगा, वुमेन प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? डब्ल्यूपीएल का। आईपीएल का तो केकेआर ने जीता है, लेकिन डब्ल्यूपीएल का किसने जीता है? याद रखिएगा रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने जीता है। देखिए हाल ही में महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया उमा रेले को। देखिए किस महिला क्रिकेटर को फरवरी 2024 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? राइट आंसर क्या होगा? तो फ्रेंड्स ये मिला है एनाबेल सदरलैंड को, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। देखिए ऑस्कर अवार्ड 2024 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला ओपेनहाइमर को, आपको भी पता है। 10 मार्च को C I S F, C I S F ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया था? ये आपसे पूछा जा रहा है, सी I S F ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया था? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताइए। सी I S F ने कौन सा अपना स्थापना दिवस मनाया था? तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो है 10 मार्च को सी I S F ने जो है अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया था? तो याद रखेंगे करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, पचपनवा स्थापना दिवस मनाया था। ठीक है ना, 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना हुई थी, याद रखिएगा। चलिए कौन सा देश नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बना है? तो स्टार्टिंग में ही आप मैंने आपको बताया था बत्तीसवां जो बना है ये बना है स्वीडन, और इकतीसवां जो था ये फिनलैंड था। तो यहाँ पर स्वीडन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिएगा कि गर्भपात यानी कि एबॉर्शन को संवैधानिक अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो ये पहला देश जिसने एबॉर्शन को संवैधानिक अधिकार दिया है ये फ्रांस बन गया है। देखिए किस शहर में भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खुला है? तो ये पटना बिहार में खुला है। वीवीआई क्वेश्चन है, बिहार से रिलेटेड है, याद रखिएगा। सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? पहली महिला स्नाइपर है बीएसएफ की, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये बनी है सुमन कुमारी। चलिए उसके बाद देखिए भारत निर्वाचन आयोग ने किस राज्य में मिशन 414 अभियान शुरू किया है? मिशन 414 अभियान शुरू किया है। तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया है? तो ये किया है हिमाचल प्रदेश में। देखिए 22 मार्च को किस राज्य ने अपना 112वां स्थापना दिवस मनाया? 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है और 22 मार्च को विश्व जल दिवस भी मनाया जाता है। ठीक है ना, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिहार हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्ष 2022 का महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार किसे दिया गया है? महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार बताइए। तो फ्रेंड्स ये दिया गया है आपका डॉक्टर प्रदीप महाजन को। देखिए भारत के नए लोकपाल अध्यक्ष कौन बने हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नए लोकपाल अध्यक्ष। ठीक है, पहले लोकपाल कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष थे। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स वो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा ए एम खानविलकर। ठीक है, चलिए रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किस टीम ने जीता है?
तो ये जीत लिया है मुंबई ने। उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में किस देश के जद्दा के अल जवाहरा में दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का अनावरण किया गया। कहाँ पर? अल जवाहरा में दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद का, मॉस्क का अनावरण किया गया है। ये किस देश में? तो फ्रेंड्स यह देश जो है यह सऊदी अरबिया है। देखिए किस शहर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है। वैदिक घड़ी पूछा गया है, तो ये कहाँ पर? तो फ्रेंड्स ये उज्जैन मध्य प्रदेश में। देखिएगा रैंगपो स्टेशन के नाम से भारत के किस राज्य के पहले रेलवे स्टेशन की आधारशिला रखी गई है? रैंगपो स्टेशन के नाम से, बताइए। तो फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा सिक्किम में, ठीक है ना। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में जारी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन रैंकिंग में भारतीय पुरुष और महिला हॉकी टीम क्रमशः किस स्थान पर हैं? हॉकी के में रैंकिंग में, ठीक है ना, बताइए करेक्ट आंसर इसका। तो देखिए फ्रेंड्स हॉकी के मामले में अगर पुरुष टीम की बात करते हैं तो चौथे स्थान पर है और महिला टीम नौवें स्थान पर है। हरियाणा के नए सीएम कौन बने हैं, मुख्यमंत्री कौन बने हैं, जरा बताइए, राइट आंसर कमेंट करिए। हरियाणा के नए मुख्यमंत्री, फटाफट कमेंट करिए। तो देखिए यहाँ पर हरियाणा के जो नए मुख्यमंत्री बने हैं ये कौन बने हैं फ्रेंड्स? तो ये बने हैं आपके नायब सैनी, ठीक है ना। हरियाणा के मुख्यमंत्री बने हैं नायब सैनी। और उड़ीसा के मोहन चरण माझी बने हैं, उड़ीसा के मोहन चरण माझी बने हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। उड़ीसा के कौन बने हैं? मोहन चरण माझी। और यहाँ पर आपसे हरियाणा का पूछा गया था, तो हरियाणा के सीएम कौन है? नायब सिंह सैनी है, ठीक है ना, नायब सिंह सैनी इनका पूरा नाम है। चलिए हाल ही में चर्चा में रहा पाउंडे डिक्लेरेशन किससे संबंधित है? पाउंडे डिक्लेरेशन जो है यह संबंधित किससे है? तो फ्रेंड्स ये पाउंडे डिक्लेरेशन जो है यह संबंधित है आपके साइबर सुरक्षा से। एक मिनट रुक जाइए, नहीं ये मलेरिया रोग से संबंधित है, ठीक है ना, मलेरिया रोग से संबंधित है, क्लियर। चलिए 22 मार्च को किस थीम के साथ विश्व जल दिवस मनाया गया? किस थीम के साथ बताइए। तो फ्रेंड्स यह थीम है water for prosperity and peace, ठीक है। चलिए देखिए UNDP United Nation Development Programme द्वारा जारी लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत 0.43 अंक के साथ एक सौ तिरानवे देशों की सूची में कौन से स्थान पर है? अब देखिए ये इसलिए पुराना वाला मतलब 2022 आपको दिखाया जा रहा है, बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? क्या प्रश्न है? लैंगिक असमानता सूचकांक, ठीक है, लैंगिक असमानता सूचकांक। तो देखिए फ्रेंड्स यह इसमें फिनलैंड पहले स्थान पर है और भारत जो है 108वें पोजीशन पर है, भारत 108वें नंबर पर है, याद रखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, भारत एक सौ आठवें नंबर पर है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में खबरों में रहा ब्लू लाइन किन दो देशों के बीच सीमा रेखा निर्धारण करता है। ब्लू लाइन आपको पहली बार सुनने को मिल रहा होगा। ब्लू लाइन जो है यह लेबनान और इसराइल के बीच। देखिए पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक किसे चुना गया? 2024 में जो ओलंपिक होगा ये पेरिस में होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसके ध्वजवाहक कौन होंगे? भारत के, भारतीय टीम के ध्वजवाहक जो होंगे ये कौन होंगे? तो फ्रेंड्स ये होंगे शरद कमल, ठीक है। चलिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने कृषि क्षेत्र में नई तकनीक के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है आपके धानुका एग्रीटेक लिमिटेड के साथ। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 22 मार्च इसरो ने रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल यानी R L V, R L V का फुल फॉर्म पूछेगा तो reusable launch vehicle, P S L V का पूछा जाता है तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है, ठीक है, याद रखिएगा। Reusable launch vehicle LAX zero two के लैंडिंग मिशन की सफल टेस्टिंग की है, इसे नाम क्या दिया गया है, इसे क्या नाम दिया गया है? तो फ्रेंड्स इसको नाम दिया गया है पुष्पक, ठीक है ना। देखिए हाल ही में F S S A I ने देश के कितने जेलों को ईट राइट कैंपस जो है, ईट यानी कि खाने वाला, ईट, ठीक है, ईट राइट कैंपस के रूप में प्रमाणित किया है। तो राइट आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर फ्रेंड्स इसका हो जाएगा आपका 100 जेलों में, ठीक है। चलिए देखिएगा I Q year द्वारा जारी वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 की छठी वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार बिहार का कौन सा शहर वैश्विक स्तर पर सबसे प्रदूषित शहर है? तो यह शहर है आपका बेगूसराय। देखिए चौथी शंघाई सहयोग संगठन स्टार्टअप फोरम कहाँ आयोजित किया गया? चौथी एससीओ स्टार्टअप फोरम कहाँ आयोजित किया गया है? तो फ्रेंड्स यह आयोजित कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया है आपके नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली में, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी द्वारा स्टार्टअप महाकुंभ का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया आपका भारत मंडपम नई दिल्ली में। वर्ल्ड हैप्पीनेस एंड रिपोर्ट 2024 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है? ये सब मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले इसको डिटेल में मैंने बताया था, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप आंसर मुझे बताइए फटाफट। तो फ्रेंड्स ये आपका फिनलैंड है। चलिए देखिए हाल ही में जो है खाद्य और प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? तो फ्रेंड्स ये किसको दिया गया है बताइए फटाफट, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? तो बिहार से किरण रिजिजू जी को दिया गया, ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। और देखिए अभी तो आपके चिराग पासवान बन गए हैं शायद, ठीक है ना, ये उस समय है इनको अतिरिक्त प्रभार दिया गया था। चलिए उसके बाद देखिए इसरो ने गगनयान क्रू की सहायता हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है, बताएंगे राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स। देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना वो आपका हो जाएगा सखी, ठीक है। देखिए भारत और किस देश के बीच एक्सरसाइज है टाइगर ट्रायम्फ, ठीक है। टाइगर ट्रायम्फ का आयोजन विशाखापट्टनम में किया गया। तो याद रखिएगा सबसे पहले कि टाइगर ट्रायम्फ का आयोजन विशाखापट्टनम में किया गया। और टाइगर ट्रायम्फ जो है ये भारत और किस देश के बीच है? तो भारत और यूएसए के बीच का है टाइगर ट्रायम्फ, जी है, याद रखिएगा टाइगर ट्रायम्फ।
चलिए उसके बाद देखिएगा किस राज्य की पुलिस ने अपराधियों पर नकेल कसने के लिए अत्याधुनिक डिजिटल प्लेटफॉर्म त्रिनेत्र ऐप 2.0 को लॉन्च किया है। त्रिनेत्र ऐप 2.0 को लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ये उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में जो है कौन भारतीय मूल की महिला विश्व बैंक के वैश्विक पर्यावरण सुविधा की प्रथम महिला डायरेक्टर बनी है? बताइए। इंटर इंटरनेशनल टाइप का क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर बताइए। विश्व बैंक के वैश्विक पर्यावरण सुविधा की प्रथम महिला डायरेक्टर बनी है। तो फ्रेंड्स ये कौन बनी है? तो ये बनी आपकी गीता बत्रा। देखिए भारतीय निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन के रूप में किसे चुना है? तो ये चुना है शीतल देवी को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस राज्य सरकार ने हाल ही में अहमदनगर जिले का नाम बदल करके अहिल्यानगर कर दिया है? तो अहमदनगर कहाँ पर है फ्रेंड्स? आप बता सकते हैं इजीली, महाराष्ट्र में है, ठीक है, और इसका नाम अहिल्यानगर है कर दिया गया है। पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया, किसे प्रदान किया गया? पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया है रतन टाटा जी को। उसके बाद देखिएगा कि 16 मार्च 2024 को चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव 2024 के कार्यक्रम की घोषणा की। यह कितने फेज में आयोजित किया गया था, कितने चरण में आयोजित हुआ था? तो फ्रेंड्स ये टोटल सात चरण में आयोजित था, सात फेज में था, ठीक है। देखिए चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 के अक्टूबर दिसंबर तिमाही के दौरान भारतीय अर्थव्यवस्था कितने प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई थी? बताइए, अक्टूबर दिसंबर तिमाही के दौरान। तो ये किया गया था आठ दशमलव चार प्रतिशत। देखिए किस राज्य से संबंधित माजुली मास्क को जीआई टैग मिला है? किस राज्य से संबंधित माजुली मास्क को जीआई टैग मिला है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका असम का, ठीक है ना। माजुली से ही आप पकड़ सकते हैं। चलिए देखिए मानव विकास सूचकांक 2023-24 में भारत की रैंक क्या है? मानव विकास सूचकांक 2023-24 में भारत की रैंक क्या है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा मानव विकास सूचकांक में। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक की अगर हम बात करते हैं तो भारत की रैंक इसमें क्या है? तो भारत की रैंक है आपकी एक सौ चौंतीसवां, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि देखिएगा तमिलिसाई सुंदरराजन के तेलंगाना के राज्यपाल पद से इस्तीफा देने के बाद किस राज्य के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को तेलंगाना का अतिरिक्त प्रभार दिया गया था, ठीक है ना। तो राइट आंसर इसका क्या होगा बताएंगे करेक्ट आंसर। तो फ्रेंड्स ये आपके झारखंड के, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नीति आयोग किसके सहयोग से फ्रंटियर टेक्नोलॉजी लैब्स लॉन्च किया है? तो ये किया आपके मेटा के सहयोग से है। देखिएगा कि हाल ही में, या हाल ही बना लीजिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवा उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए युवा उद्यमी विकास अभियान शुरू किया है, बताइए। तो फ्रेंड्स ये क्या उत्तर प्रदेश ने। चलिए उसके बाद देखिएगा कि नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे चुना गया? नए चुनाव आयुक्त है, ठीक है ना, ये मुख्य चुनाव आयुक्त नहीं, नए चुनाव आयुक्त पूछा गया है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सुखबीर संधू और ज्ञानेश कुमार ए और बी दोनों को। देखिए प्रसार भारती की नई समाचार साझाकरण प्लेटफॉर्म पीबी शब्द को किसने लॉन्च किया है? बताइए किसने लॉन्च किया है इसको? राइट आंसर कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स इसको लॉन्च किसने किया है? इसको लॉन्च किया है अनुराग ठाकुर जी ने। देखिए पाकिस्तान के चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ लिया? चौदहवें, क्रम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बाकी तो आदमी बदल जाएगा लेकिन ये क्रम नहीं बदलेगा। तो चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में जो है करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो आसिफ अली जरदारी को। भारतीय बैंक संघ यानी कि आईबीए के नए चेयरमैन कौन बने हैं? बताइए राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये बन गए हैं आपके एम बी राव बने हैं, ठीक है ना। चलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि भारत की पहली automobile in plant railway siding project जो है इसका उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया गया है? तो इसका उद्घाटन किया गया आपका गुजरात में। ग्लोबल रिसोर्सेज आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? ग्लोबल रिसोर्सेज आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? तो फ्रेंड्स ये जारी किसके द्वारा की जाती है? ये जारी किया जाता है आपके यूएनईपी के द्वारा। देखिएगा कि साइमन हैरिस किस यूरोपीय देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने हैं? साइमन हैरिस, तो ये आयरलैंड के बने हैं। देखिए हाल ही में सर रिचर्ड हेडली मेडल से किससे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किसको किया गया है? रचिंद्र रविंद्र को किया गया है, ठीक है ना। ये न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं, भारतीय मूल के। देखिए सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार 2019-23 के बीच दुनिया का शीर्ष हथियार आयातक देश कौन सा है? तो ये देश भारत है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हाल ही में बिचेत किस राज्य का सत्ताईसवां जिला बना है? बिचेत ये किस राज्य का सत्ताईसवां जिला बना है? तो ये अरुणाचल प्रदेश का। उसके बाद देखिएगा कि पीएम मोदी ने भारत के पहले कमर्शियल सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन सर्विस की आधारशिला जो है कहाँ पर रखा है? तो फ्रेंड्स इन्होंने रखा है गुजरात में। चलिए उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस राज्य में कोचरब आश्रम का उद्घाटन किया है? कोचरब आश्रम का उद्घाटन किस राज्य में इन्होंने किया है? तो फ्रेंड्स इन्होंने किया है गुजरात में। देखिए अभ्यास कटलेस एक्सप्रेस 2024 का आयोजन किस देश में किया गया? देखिए कटलेस का, तो इसका आयोजन किया गया है सेशल्स में, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीतने वाली क्रिस्टीना पिस्कोवा किस देश की हैं? याद रखेंगे मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता है? क्रिस्टीना पिस्कोवा, ये किस देश की हैं? तो फ्रेंड्स यह जो है यह चेक रिपब्लिक की है, चेक गणराज्य की है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत के किस राज्य में दुनिया की सबसे लंबी ट्विन लेन टनल का उद्घाटन किया गया? ट्विन लेन, ठीक है। तो ये कहाँ पर? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश में। देखिए Miss World Humanitarian award, Miss World ह्यूमे ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2023 से किसको सम्मानित किया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यह सम्मानित किया गया है नीता अंबानी को, ठीक है। उसके बाद चलिएगा कि भारत की तीनों सेनाओं का संयुक्त अभ्यास भारत शक्ति का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तीनों सेनाओं का यह अभ्यास है भारत शक्ति, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इसका आयोजन जैसलमेर राजस्थान में किया गया था। देखिए हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस का नया सदस्य देश कौन सा बना है? तो अभी मैंने आपको बताया था आईएसए का नया सदस्य देश जो बना अभी सौवां सदस्य देश ये पराग्वे बना था, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में से आपको चुनना है तो ये आपका पनामा होगा, ठीक है ना, इसमें से पनामा बना, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और देखिए पनामा संतानवेवा देश बना था, ठीक है ना। चलिए देखिए हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी नील वैगनर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो नील वैगनर जो थे ये कहाँ के हैं? तो फ्रेंड्स ये न्यूजीलैंड के हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि ऑस्कर अवार्ड्स 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसने जीता है? तो फ्रेंड्स ये जीता आपके किलियन मर्फी ने, ठीक है। देखिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किसे राज्यसभा के लिए मनोनीत किया? बताएंगे यहाँ से राइट आंसर क्या होगा, सुधा मूर्ति को। चलिए हाल ही में किस देश ने अपनी मुद्रा का अवमूल्यन किया है? तो ये किया है मिस्र ने। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार किसने जीता? तो फ्रेंड्स ये जीता आपके यतिन भास्कर दुग्गल ने, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारतीय नौसेना ने लक्षद्वीप के किस द्वीप पर अपने नए बेस की स्थापना किया है? तो फ्रेंड्स ये क्या है, मिनिकोय द्वीप पर। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में किया है? तो इन्होंने किया है पश्चिम बंगाल में। उसके बाद देखिएगा कि सांसद खेल महाकुंभ 3.0 का आयोजन किस शहर में किया गया? सांसद खेल महाकुंभ 3.0 का आयोजन जो है किस देश में किया गया, आ, किस शहर में किया गया? तो ये किया गया है आपका बिलासपुर में। एक मिनट रुक जाइए, हाँ बिलासपुर में किया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि भारत के पहले स्मॉल स्केल एलएनजी, ठीक है ना, एलएनजी यूनिट का, एलएनजी यूनिट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये किस राज्य में किया गया फ्रेंड्स? तो ये किया गया आपके मध्य प्रदेश में। देखिए स्टेनलेस स्टील सेक्टर में भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट की स्थापना कहाँ की गई? तो ये किया गया हिसार में। देखिए हाल ही में M I R V technology के साथ किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? तो ये कौन सा मिसाइल है? तो ये मिसाइल है अग्नि फाइव का, ठीक है। चलिए किस राज्य में विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना शुरू की गई है? तो ये शुरू किया गया है आपका झारखंड में। देखिएगा एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया है? एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन जो है ये कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया आपका शिमला में, ठीक है ना, शिमला में किया गया है। चलो उसके बाद देखिएगा कि किस राज्य के आदिवासी पोशाक रिसा को जीआई टैग दिया गया है, बताएंगे। जीआई टैग दिया गया है रिसा को। ये एक आदिवासी पोशाक है किस राज्य का जिसको जीआई टैग दिया गया है? फ्रेंड्स ये त्रिपुरा का है। देखिए समुद्री अभ्यास है समुद्र लक्ष्मण भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया है?
तो ये भारत और मलेशिया के बीच में। चलिए उसके बाद देखिएगा कि केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने किस राज्य में जनजातीय संस्कृति और विरासत के संरक्षण का और संवर्धन केंद्र की आधारशिला रखा है? तो इन्होंने कहाँ पर रखा है फ्रेंड्स? तो इन्होंने रखा है झारखंड में। अदिति योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? अदिति योजना, अदिति योजना किस क्षेत्र से संबंधित है? तो फ्रेंड्स देखिए अदिति योजना जो है यह संबंधित है रक्षा क्षेत्र से, ठीक है, रक्षा क्षेत्र से। देखिएगा केंद्रीय मंत्रिमंडल ने inter, international big cat alliance के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूर, मंजूरी किए हैं? इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के लिए। तो फ्रेंड्स ये कितना किया है? ये किया 150 करोड़। उसके बाद देखिए देश का पहला सेमीकंडक्टर फैब किस राज्य में स्थापित किया जाएगा बताइए? तो ये कहाँ पर किया जाएगा? तो फ्रेंड्स ये किया जाएगा गुजरात में। चलिए उसके बाद देखिएगा अगला प्रश्न है कि भारत के पहले स्वदेशी हरित हाइड्रोजन अंतर्देशीय जलमार्ग जलमार्ग जहाज को किस राज्य में लॉन्च किया गया? तो फ्रेंड्स ये किया गया आपका तमिलनाडु में। किस भारतीय को ब्रिटेन के किंग चार्ल्स तृतीय द्वारा मानद नाइटहुड से सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बताइए मानद नाइटहुड से सम्मानित किया गया है। तो राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, फटाफट बताइएगा। ये हो जाएगा सुनील भारती मित्तल को, ठीक है, सुनील भारती मित्तल को। चलो उसके बाद देखिएगा कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के लिए कितने करोड़ रुपये मंजूर किए गए हैं? तो ये पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपया। देखिए हाल ही में डेंगू बुखार में, बुखार के तेज़ी से बढ़ते मामले के कारण किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा किया है? तो ये पेरू ने किया है। देखिए चुनाव आयोग ने किसके साथ मिल करके, ठीक है ना, यहाँ मिलकर बना लीजिएगा, मेरा पहला वोट देश के लिए अभियान शुरू किया है। तो ये किया है किसके लिए? तो फ्रेंड्स ये शिक्षा मंत्रालय के साथ मिलकर के किया है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि गगनयान मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है? तो गगनयान के लिए चार जो है मिशन अंतरिक्ष यात्रियों के लिए नामित। उसके बाद देखिएगा कि टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो फ्रेंड्स देखिए टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड जो है ये जॉन निकोल लॉफ्टी ईटन है, ठीक है ना, option number B right answer हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने आपको ये 400 महत्वपूर्ण current affairs Bihar police exam 2024 के लिए कवर करा दिया है। फ्रेंड्स इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए।